हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बिहार जीके का हिस्ट्री पार्ट टू करने वाले हैं। बीपीएससी में बार बार पूछे जाने वाले क्वेश्चन जो है इस बुक से आपको देखने को मिलेगा। डेली 400 प्लस यानी कि 500 के अराउंड आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है सॉल्व कराया जाएगा, आपकी बार 110 बार। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अगर वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच, सोशल मीडिया जो भी आप यूज़ करते हैं, अपने टेलीग्राम, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम पर। तो चलिए आज का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिएगा बिहार का राजनीतिक इतिहास, बिहार का राजनीतिक इतिहास से क्वेश्चन पहले करने वाले हैं। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का नाम है NKY GK MASTER करके, NKY GK MASTER। Telegram पर सर्च कीजिएगा NKY GK MASTER करके, वहाँ पर आपको इस वीडियो का पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। बिहार का राजनीतिक इतिहास से क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किसने भारत के राजनीतिक इतिहास का निर्धारण किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पार्जीटर। पार्जीटर इन्होंने सर्वप्रथम भारत के राजनीतिक इतिहास का निर्धारण किया था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन कह रहा है, निम्न में से किस शब्द का प्रयोग ऋग्वैदिक काल में प्रजा हेतु होता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जन। तो जन याद रखिएगा, जन शब्द का प्रयोग जो है ऋग्वैदिक काल में प्रजा हेतु होता था। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, जनपद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस क्षेत्र हेतु, नहीं सॉरी, क्षेत्र हेतु कब हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर वैदिक काल। तो जनपद शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम उत्तर वैदिक काल हेतु, याद रखिएगा, ये जो जनपद शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम क्षेत्र हेतु उत्तर वैदिक काल में हुआ था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन महाजनपद नहीं था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Mathura. Mathura महाजनपद नहीं था, बाकी काशी, कौशल और वज्जी ये महाजनपद थे। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, सोलह महाजनपदों में शामिल थे काशी, कौशल और वज्जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मथुरा, ये महाजनपद नहीं था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, काशी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी। तो काशी महाजनपद की राजधानी वाराणसी में। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, काशी महाजनपद वर्तमान के किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Uttar Pradesh. Kashi महाजनपद जो है वर्तमान के उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, कौशल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अयोध्या और श्रावस्ती, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। कौशल महा कौशल महाजनपद की राजधानी जो है अयोध्या और श्रावस्ती दोनों में थी। फिर देखिएगा अगला क्वेश्चन, कौशल महाजनपद वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, Uttar Pradesh. Kausal महाजनपद वर्तमान में उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है।
फिर अगला क्वेश्चन देखिए, अंग महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो अंग महाजनपद की राजधानी चंपा में, याद रखिएगा चंपा में अंग महाजनपद की राजधानी थी। फिर अगला क्वेश्चन है, अंग महाजनपद की वर्तमान स्थिति किस राज्य में है? अंग महाजनपद की वर्तमान स्थिति किस राज्य में है पूछा गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बिहार में। तो अंग महाजनपद की वर्तमान स्थिति बिहार राज्य में। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, मगध महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी राजगृह। तो मगध महाजनपद की राजधानी राजगृह में थी। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, मगध राज्य की वर्तमान स्थिति कहाँ है? तो मगध राज्य की वर्तमान स्थिति है बिहार में। तो ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, मगध राज्य की वर्तमान स्थिति बिहार में। फिर अगला क्वेश्चन है, वज्जी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? वज्जी महाजनपद की राजधानी पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Vaishali. Vajji महाजनपद की राजधानी वैशाली में थी। अगला क्वेश्चन है, वज्जी महाजनपद वर्तमान में किस राज्य में स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिहार में। वज्जी महाजनपद वर्तमान में बिहार राज्य में स्थित है। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच। सोशल मीडिया जो भी आप यूज़ करते हैं, अपने फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम जो भी आप यूज़ करते हैं वहाँ पर। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे, जब भी वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिएगा अगला क्वेश्चन है, मल्ल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Kushinagar. Malla महाजनपद की राजधानी कुशीनगर में थी। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, मल्ल महाजनपद वर्तमान के किस राज्य में है? मल्ल महाजनपद वर्तमान के किस राज्य में है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बिहार और उत्तर प्रदेश। तो मल्ल महाजनपद वर्तमान के किस राज्य में है? तो बिहार और उत्तर प्रदेश, यानी कि बी और सी इसका सही आंसर हो जाएगा। मल्ल महाजनपद वर्तमान के बिहार और उत्तर प्रदेश राज्य में है। फिर देखिएगा अगला क्वेश्चन है, दक्षिणी मल्ल महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पावापुरी। दक्षिणी मल्ल, दक्षिणी मल्ल महाजनपद की राजधानी पावापुरी में थी। अगला क्वेश्चन, चेदी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? चेदी महाजनपद की राजधानी पूछा गया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सुक्तिमती में थी। चेदी महाजनपद की राजधानी सुक्तिमती में थी। अगला क्वेश्चन है, चेदी महाजनपद वर्तमान के किस राज्य में स्थित है? चेदी महाजनपद वर्तमान के किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पंजाब में। अगला क्वेश्चन देखिए, वत्स महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Kaushambi. Vatsa महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी में थी। अगला क्वेश्चन है, वत्स महाजनपद किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Uttar Pradesh. Vatsa महाजनपद जो है उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, कुरु महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? इसका आंसर हो जाएगा इंद्रप्रस्थ। कुरु महाजनपद की राजधानी इंद्रप्रस्थ में थी।
अगले क्वेश्चन है, कुरु महाजनपद किस राज्य में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हरियाणा में। कुरु महाजनपद जो है हरियाणा में, हरियाणा राज्य में स्थित है। अगला क्वेश्चन, उत्तरी पंचाल की राजधानी कहाँ थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अहिछत्र। उत्तरी पंचाल की राजधानी अहिछत्र में। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन कह रहा है दक्षिणी पंचाल की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काम्पी काम्पिलिया में। तो दक्षिणी पंचाल की राजधानी काम्पिल्य में। अगर उत्तरी उत्तरी पंचाल की राजधानी पूछें तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अहिछत्र। उत्तरी पंचाल की अहिछत्र। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, और दक्षिणी पंचाल की पूछें तो काम्पिल्य। फिर अगला क्वेश्चन है, पंचाल महाजनपद की राजधानी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, काम्पिल्य भी बताया था। दक्षिणी पंचाल की राजधानी काम्पिल्य और पंचाल महाजनपद की राजधानी पूछें तो काम्पिल्य। अगला क्वेश्चन देखिए, मत्स्य महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विराटनगर में। मत्स्य महाजनपद की राजधानी विराटनगर में थी। अगला क्वेश्चन है, मत्स्य महाजनपद किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, राजस्थान में। मत्स्य महाजनपद राजस्थान में स्थित है। अगले क्वेश्चन देखिएगा, सूरसेन महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मथुरा में। सूरसेन महाजनपद की राजधानी मथुरा में। अगला क्वेश्चन है, सूरसेन महाजनपद किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उत्तर प्रदेश में। सूरसेन महाजनपद उत्तर प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, अस्मक महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाटन में। अस्मक महाजनपद की राजधानी पाटन में थी। अगला क्वेश्चन है, अस्मक महाजनपद किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा option number D, Andhra Pradesh में। अस्मक महाजनपद आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगले क्वेश्चन है, उत्तरी अवंती की राजधानी कहाँ थी? उत्तरी अवंती की राजधानी पूछा गया है, कहाँ थी, मतलब कहाँ थी पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उज्जैन में। उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैन में थी। अगले क्वेश्चन है, दक्षिणी अवंती की राजधानी कहाँ थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महिष्मती। दक्षिणी अवंती की राजधानी जो है महिष्मती में थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अवंती महाजनपद किस राज्य में स्थित है? अवंती महाजनपद किस राज्य में स्थित है पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मध्य प्रदेश में। अवंती महाजनपद मध्य प्रदेश में। अगले क्वेश्चन है, गंधार महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? तो गंधार महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तक्षशिला में। गंधार महाजनपद की राजधानी तक्षशिला में थी। अगले क्वेश्चन है, गंधार महाजनपद किस देश में स्थित है? गंधार महाजनपद किस देश में स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बी, अफगानिस्तान में। अफगानिस्तान में गंधार महाजनपद स्थित है। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन कह रहा है, कंबोज महाजनपद की राजधानी कहाँ थी? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, हाटक। तो कंबोज महाजनपद की राजधानी हाटक में थी। अगले क्वेश्चन है, कंबोज महाजनपद किस देश में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अफगानिस्तान में। कंबोज महाजन कंबोज महाजनपद अफगानिस्तान में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, वज्जी संघ का दूसरा नाम क्या था? वज्जी संघ का दूसरा नाम, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, लिच्छवी। तो वज्जी संघ का दूसरा नाम लिच्छवी था। अगला क्वेश्चन है, कहाँ विश्व का प्रथम गणतंत्र था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, लिच्छवी। तो लिच्छवी लिच्छवी में विश्व का प्रथम गणतंत्र था। अगले क्वेश्चन देखिए, तक्षशिला वर्तमान में किस देश के अंतर्गत आता है? तो आंसर हो जाएगा इसका option number B, Pakistan. Takshashila वर्तमान में पाकिस्तान देश के अंतर्गत आता है। अगले क्वेश्चन है, अंग महाजनपद का उल्लेख सर्वप्रथम किस वेद में किया गया है पूछा गया है। अंग महाजनपद का उल्लेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अथर्ववेद में। अंग महाजनपद का उल्लेख सर्वप्रथम पूछा गया है तो अथर्ववेद में किया गया है। अगले क्वेश्चन देखिए, अष्टाध्यायी में अंग महाजनपद को किस अन्य नाम से लिखा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वंग, कलिंग और पुंडो, इन तीनों में लिखा गया है, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अष्टाध्यायी में अंग महाजनपद को अन्य नाम से लिखा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा वंग, कलिंग और पुडो, इन तीनों में लिखा गया है, तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए, बी और सी। अगले क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस महाजनपद के अंतर्गत मानभूमि, वीरभूमि, मुर्शिदाबाद और संथाल परगना का क्षेत्र सम्मिलित था? तो इसका आंसर हो जाएगा, एक बार क्वेश्चन दोबारा सुन लीजिएगा, निम्न में से किस महाजनपद के अंतर्गत, कौन से महाजनपद के अंतर्गत पूछा गया है कि मानभूमि, वीरभूमि, मुर्शिदाबाद और संथाल परगना का क्षेत्र सम्मिलित था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अंग। अंग इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस ग्रंथ के अनुसार राजा बलि के पुत्र ने अंग महाजनपद अंग महाजनपद की स्थापना की थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर महाभारत और पुराण, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, बी और सी। तो महाभारत और पुराण ग्रंथ के अनुसार राजा बलि के पुत्र ने अंग महाजनपद की स्थापना की थी, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन कह रहा है, किस शासक के शासनकाल में अंग पूरी तरह मगध महाजनपद में मिल गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अजातशत्रु। तो अजातशत्रु के शासनकाल में अंग पूरी तरह मगध महाजनपद में मिल गया था, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन अंग, कौन सा अंग महाजनपद का अंतिम शासक था? निम्न में से कौन अंग, कौन सा अंग होगा तो महाजनपद का अंतिम शासक था पूछा गया है, कौन सा अंग? तो ऑप्शन देखिएगा इसका, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D Brahmadatta. Brahmadatta इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से किसने हर्यक वंश की स्थापना की थी? हर्यक वंश की स्थापना पूछा गया किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बिंबिसार ने हर्यक वंश की स्थापना करी थी। याद रखिएगा, एग्जाम में कई बार पूछे गए। अगले क्वेश्चन देखिए, अगर आपसे पूछ ले कि कुनिक के नाम से किसे जाना जाता है तो याद रखिएगा अजातशत्रु को, जो कि बिंबिसार का पुत्र था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, हर्यक वंश के शासक किस महाजनपद से संबंधित है? हर्यक वंश के शासक किस महाजनपद से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Magadh. Haryanka वंश के शासक जो है मगध महाजनपद से संबंधित है। अगले क्वेश्चन देखिए, इच्छा इक्ष्वाकु इक्ष्वाकु वंश के शासक किस महाजनपद से संबंधित है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Kosal. Kosal से संबंधित है। याद रखिए इक्ष्वाकु वंश के शासक जो है कौशल महाजनपद से संबंधित है। अगले क्वेश्चन है, प्रसेनजीत किस वंश का शासक था? आंसर हो जाएगा इसका option number D Ikshvaku. Prasenjit जो है इक्ष्वाकु वंश का शासक था। अगला क्वेश्चन है, पौरव वंश किस महाजनपद से संबंधित था? पौरव वंश पूछा गया तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुरु। तो पौरव वंश जो है कुरु महाजनपद से संबंधित है, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन देखिएगा, उदयन किस वंश का शासक था? उदयन किस वंश का शासक था पूछा गया है तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी पोरा, पोरा वंश का शासक था उदयन। अगला क्वेश्चन देखिए, प्रद्योत सेन, प्रद्योत सेन, प्रद्योत सेन किस महाजनपद का शासक था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अवंती के शासक था प्रद्योत सेन, अवंती के शासक। अगले क्वेश्चन देखिए, महाजनपद की स्थापना किस महाजनपद की स्थापना जो है 725 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी? कौन सा महाजनपद है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Vajji. Vajji महाजनपद की स्थापना याद रखिएगा 725 ईसा पूर्व के आसपास हुई थी। अगला क्वेश्चन है, वज्जी महाजनपद कितने राज्यों का एक संघ था? वज्जी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 8। तो वज्जी महाजनपद 8 राज्यों का एक संघ था, याद रखिए 8 राज्यों का एक संघ वज्जी महाजनपद। अगला क्वेश्चन है, ज्ञात्रिक उग्र भोग किस महाजनपद के राज्य थे? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए वज्जी। ज्ञात्रिक उग्र भोग वज्जी महाजनपद के राज्य थे। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन वज्जी महाजनपद का राज्य नहीं था? तो आंसर हो जाएगा इसका option number D Vaishali. Vaishali जो है वज्जी महाजनपद का राज्य नहीं था। अगला क्वेश्चन है, लिच्छवी की राजधानी कहाँ थी? लिच्छवी की राजधानी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Vaishali. Licchavi की राजधानी जो है वैशाली में थी।
अगले क्वेश्चन है, विदेह की राजधानी कहाँ थी? विदेह की राजधानी कहाँ थी? आंसर हो जाएगा option number A Mithila. Videha की राजधानी मिथिला में थी। अगले क्वेश्चन, ज्ञात्रिक की राजधानी कहाँ थी? ज्ञात्रिक की राजधानी पूछा गया तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कुंडग्राम। ज्ञात्रिक की राजधानी कुंडग्राम में थी। अगले क्वेश्चन देखिएगा, वज्जी वज्जी महाजनपद की राजधानी कहाँ थी पूछा गया। वज्जी महाजनपद की राजधानी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D Vaishali. Vajji महाजनपद की राजधानी वैशाली। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, वज्जी संघ को किस संघ के कौन सा संघ भी कहा जाता है? वज्जी संघ को संघ भी कहा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लिच्छवी। तो लिच्छवी संघ कहा जाता है, याद रखिएगा वज्जी संघ को लिच्छवी संघ भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मगध के शासक बिंबिसार ने कहाँ के राजा की पुत्री से विवाह किया था? मगध के शासक बिंबिसार ने कहाँ के राजा की पुत्री से विवाह किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी लिच्छवी। तो मगध के शासक बिंबिसार ने लिच्छवी के राजा की पुत्री से विवाह किया था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन बिंबिसार का पुत्र था? बिंबिसार का पुत्र पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा अभी बताया था अजातशत्रु बिंबिसार का पुत्र, जिन्हें कुनिक के नाम से जाना जाता है। फिर आगे देखिएगा, वज्जियों ने वज्जियों ने मल्लों एवं कौशल गणराज्य के साथ मिलकर किसके विरुद्ध एक महासंघ का निर्माण किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अजातशत्रु। वज्जियों ने मल्लों एवं कौशल गणराज्य के साथ मिलकर अजातशत्रु के विरुद्ध एक महासंघ का महासंघ का निर्माण किया था। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किसके अनुसार वज्जियों ने शासन व्यवस्था को चलाने के लिए एक संविधान का निर्माण किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी बुद्ध घोष। तो बुद्ध घोष के अनुसार वज्जियों ने शासन व्यवस्था को चलाने के लिए एक संविधान का निर्माण किया था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, वज्जी संघ को चलाने के लिए कितने राजा होते थे? वज्जी संघ को चलाने के लिए, तो याद रखिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सात हज़ार सात सौ सात। वज्जी संघ को चलाने के लिए सात हज़ार सात सौ सात राजा होते थे। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है लिच्छवी संघ की लिच्छवी संघ की सभा का आयोजन नामक भवन में होता था, कौन से भवन में होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी संथागार। संथागार नामक भवन में होता था लिच्छवी संघ की सभा का आयोजन। लिच्छवी संघ की सभा का आयोजन जो है संथागार नामक भवन में होता था। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन कह रहा है, लिच्छवी राजाओं की सभा क्या कहलाती थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संस्था। लिच्छवी राजाओं की जो सभा है संस्था कहलाती थी। अगले क्वेश्चन है, अष्टकुल किस महाजनपद में उपस्थित थे? अष्टकुल किस महाजनपद में उपस्थित हो? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वज्जी। तो अष्टकुल जो है वज्जी महाजनपद में उपस्थित थे। अगले क्वेश्चन देखिए, ग्राम की देखरेख हेतु किस अधिकारी की नियुक्ति होती थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गमम गमम सॉरी गमग मिणी, गमग मिणी। तो ग्राम की देखरेख हेतु गमग मिणी अधिकारी की नियुक्ति होती थी। अगला क्वेश्चन है, नगर प्रशासन की देखरेख हेतु, नगर प्रशासन की देखरेख हेतु किस अधिकारी की नियुक्ति होती थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पूर्णगामिक, पूर्णगामिक की नियुक्ति होती थी नगर प्रशासन की देखरेख के लिए। अगले क्वेश्चन देखिए, किस संघ के लोगों के संबंध में गौतम बुद्ध ने कहा था कि जब तक यह लोग अपने सात आवश्यक धर्मों का पालन करते रहेंगे तब तक उन्हें कोई पराजित नहीं कर सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वज्जी। तो याद रखिएगा, वज्जी संघ के लोगों ने, लोगों के संबंध में गौतम बुद्ध ने ये कहा था, जब तक यह लोग अपने सात आवश्यक धर्मों का पालन करते रहेंगे तब तक उन्हें कोई पराजित नहीं कर सकता। तो वज्जी संघ के लोगों ने कहा के संबंध में। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, वज्जी संघ की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता था पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गण प्रमुख। गण प्रमुख जो होता था वो अध्यक्षता करता था, वज्जी संघ के बैठकों की अध्यक्षता गण प्रमुख करता था। अगला क्वेश्चन देखिए, वज्जी संघ की बैठकों की गणमूर्ति की संख्या निर्धारित थी। वज्जी संघ की बैठकों की गणमूर्ति की संख्या कितनी निर्धारित थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बीस। बीस याद रखिएगा, बीस थी। अगले क्वेश्चन, किस संघ में कोई भी निर्णय मतदान के आधार पर किया जाता था? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, वज्जी। वज्जी संघ में कोई भी निर्णय जो है मतदान के आधार पर किया जाता था। अगला क्वेश्चन है, वज्जी संघ के मतपत्र किसके बने होते थे? तो वज्जी संघ के मतपत्र याद रखिएगा लकड़ी के बने होते थे। वज्जी संघ के जो मतपत्र है लकड़ी के बने होते थे। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, मगध शब्द का प्रथम उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अथर्ववेद। मगध शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख अथर्ववेद में मिलता है।
अगला क्वेश्चन देखिए, मगध क्षेत्र वर्तमान बिहार के किस भाग में स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दक्षिण में। मगध क्षेत्र जो है वर्तमान बिहार के दक्षिण भाग में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मगध क्षेत्र का अंग नहीं था? मगध क्षेत्र का अंग नहीं था पूछा गया है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भागलपुर। तो भागलपुर जो है मगध क्षेत्र का अंग नहीं था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मगध साम्राज्य के केंद्र बिंदु था? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर राजगृह और पाटलिपुत्र, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। जो मगध साम्राज्य के केंद्र राजगृह और पाटलिपुत्र, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मगध साम्राज्य के उत्कर्ष का कारण नहीं था? मगध साम्राज्य का उत्कर्ष का कारण नहीं था पूछा गया है, कौन कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, व्यापारिक बढ़त। व्यापारिक बढ़त जो है मगध साम्राज्य के उत्कर्ष का कारण नहीं था। बाकी जो भौगोलिक स्थिति है, खनिज संसाधन की उपलब्धता है, अन्य गणराज्यों का पतन है, ये जो है मगध साम्राज्य के उत्कर्ष का कारण था। बाकी इसका जो सही आंसर हो जाएगा व्यापारिक बढ़त जो है मगध साम्राज्य के उत्कर्ष का कारण नहीं था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किस वंश के नेतृत्व में मगध साम्राज्य का उदय हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, हर्यक। हर्यक वंश के नेतृत्व में मगध साम्राज्य का उदय हुआ था, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, पौराणिक स्रोत के अनुसार मगध का प्रथम वंश था। पौराणिक स्रोत के अनुसार मगध का प्रथम वंश था पूछा गया, कौन सा था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बृहदत्त। पौराणिक स्रोत के अनुसार मगध का प्रथम वंश जो है बृह बृहद्रथ था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, बृहदत्त बृहदत्त वंश का संस्थापक कौन था? बृहदत्त वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बृहद्रथ। बृहदत्त वंश का संस्थापक बृहदत्त था। अगला क्वेश्चन है, बृहदत्त के पिता का नाम क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Chediraj. Chediraj Basu Brihadratha के पिता का नाम था। अगले क्वेश्चन देखिए, बृहदत्त के समय मगध की राजधानी कहाँ थी? तो इसका आंसर हो जाएगा बृहदत्त के समय मगध की राजधानी कहाँ थी पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कुशा कुशाग्रपुर। बृहदत्त के समय मगध की राजधानी जो है कुशाग्रपुर थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन है, बृहदत्त वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जरासंध। याद रखिएगा जरासंध जो जरासंध जो था बृहदत्त वंश का सबसे प्रसिद्ध राजा था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, जरासंध की मृत्यु के बाद मगध का शासक कौन बना था? आंसर हो जाएगा option number D, Sahdev. Sahdev जो है जरासंध की मृत्यु के बाद मगध का शासक बना था। अगला क्वेश्चन, बृहदत्त वंश का अंतिम शासक कौन था? तो बृहदत्त वंश का अंतिम शासक रिपुंजय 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 जो था बृहद्रथ वंश का अंतिम शासक था। अगले क्वेश्चन है, किसको मारकर बिंबिसार मगध की गद्दी पर, मगध की गद्दी पर बैठा था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पुलक। तो पुलक को मारकर बिंबिसार जो है मगध की गद्दी पर बैठा था। फिर अब देखिएगा मगध साम्राज्य, मगध साम्राज्य से संबंधित क्वेश्चन जो है अब आगे करने वाले हैं। वीडियो को अच्छा लग रहा है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच, सोशल मीडिया जो भी आप यूज़ करते हैं। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो का पीडीएफ चाहिए इस वीडियो का तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिएगा, NKY GK master, NKY GK master करके सर्च कीजिएगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ से भी आप कनेक्ट हो सकते हैं। तो चलिए आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मगध साम्राज्य से रिलेटेड क्वेश्चन आगे देखने को मिलेगा। तो देखिएगा यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, काशी को लेकर अजातशत्रु और किसके बीच युद्ध हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Prasenjit. Kashi को लेकर अजातशत्रु और प्रसेनजित के बीच बीच युद्ध हुआ था। अगले क्वेश्चन देखिए, प्रसेनजित युद्ध में हारकर कहाँ भागा था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, श्रावस्ती में भागा था। प्रसेनजित युद्ध में हारकर श्रावस्ती में भागा। अगला क्वेश्चन देखिए, बौद्ध धर्म सॉरी बौद्ध ग्रंथ महावंश के अनुसार हरेक वंश का संस्थापक कौन था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिंबिसार। हरेक वंश का संस्थापक और बौद्ध ग्रंथ महावंश के अनुसार हरेक वंश का संस्थापक। अगले क्वेश्चन देखिए, बिंबिसार कितने वर्ष की आयु में गद्दी पर बैठा था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पंद्रह वर्ष की आयु में। बिंबिसार पंद्रह वर्ष की आयु में गद्दी पर बैठा था। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, बिंबिसार के मगध की राजधानी कहाँ बनाई थी? बिंबिसार ने मगध की राजधानी कहाँ बनाई थी पूछा गया। आंसर हो जाएगा राजगृह में। राजगृह में बनाई थी बिंबिसार ने मगध की राजधानी। अगला क्वेश्चन है, राजगृह का नियोजक वास्तुकार कौन था? आंसर हो जाएगा option number C, Mahagovind. Mahagovind जो था राजगृह का नियोजक वास्तुकार था। फिर अगले क्वेश्चन है, मगध के मगध के उत्थान हेतु बिंबिसार ने कौन सी नीति अपनाई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, इसका आंसर होगा वैवाहिक संबंध, मैत्री की नीति, विजय की नीति, ये तीनों ही इसका आंसर होगा। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए बी और सी। मगध के उत्थान हेतु बिंबिसार ने वैवाहिक संबंध, मैत्री की नीति और विजय की नीति अपनाई थी। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन कह रहा है, बिंबिसार ने कहाँ के शासकों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा कौशल, लिच्छवी और पंजाब, तीनों ही। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, ए बी और सी। बिंबिसार ने लिच्छवी, कौशल, पंजाब के शासकों के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किए।
अगले क्वेश्चन है, कहाँ के कहाँ के शासक ने सॉरी कहाँ के शासक की बहन के साथ विवाह करने पर बिंबिसार को काशी दहेज स्वरूप प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अवंती। तो अवंती के शासक की बहन के साथ विवाह करने पर बिंबिसार को काशी काशी जो है दहेज स्वरूप प्राप्त हुआ था, याद रखिएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, कहाँ के शासक के साथ बिंबिसार ने मैत्री संबंध स्थापित किया था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अंक। अंक के शासक के साथ बिंबिसार ने मैत्री संबंध स्थापित किया। अगला क्वेश्चन है, बिंबिसार ने अपने पुत्र को किस महाजनपद का शासक नियुक्त किया? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, अंग। बिंबिसार ने अपने पुत्र को किस महाजनपद का शासक नियुक्त किया? तो अंग का। अगले क्वेश्चन देखिएगा, इतिहास में सर्वप्रथम किसने हाथियों को स्थायी सेना में सम्मिलित किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिंबिसार। इतिहास में सर्वप्रथम बिंबिसार ने हाथियों को स्थायी सेना में सम्मिलित किया। अगले क्वेश्चन है, अजातशत्रु किसको मारकर मगध का शासक बना? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिंबिसार। तो अजातशत्रु ने बिंबिसार को मारकर मगध का साम्राज्य बना। अगले क्वेश्चन है, बिंबिसार का शासनकाल कब से कब तक था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पाँच सौ चौवालीस ईसा पूर्व से चार सौ बयानवे ईसा पूर्व बिंबिसार का शासनकाल। अगले क्वेश्चन है, अजातशत्रु का शासनकाल कब से कब तक था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चार सौ तिरानवे ईसा पूर्व से चार सौ इकसठ ईसा पूर्व इसका सही आंसर हो जाएगा। अजातशत्रु का शासनकाल चार सौ तिरानवे से चार सौ इकसठ। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, अजातशत्रु किस धर्म का अनुयायी था? तो अजातशत्रु याद रखिएगा जैन धर्म का अनुयायी था अजातशत्रु। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, अजातशत्रु का उपनाम क्या था? तो बताया था कुनिक। अजातशत्रु का उपनाम कुनिक था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके शासनकाल में कोसल को अंतिम रूप से मगध में मिला लिया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अजातशत्रु। अजातशत्रु के शासनकाल में कोसल को अंतिम रूप से मगध में मिला लिया गया। अगले क्वेश्चन देखिए, अजातशत्रु ने किसके साथ युद्ध में रथमुसल एवं कंटकशिला जैसे शस्त्रों का प्रयोग किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वज्जी। तो अजातशत्रु ने वज्जी वज्जी किसके साथ, मतलब वज्जी के साथ युद्ध में रथ मुसल एवं महाशिला कंटक सॉरी कंटकशिला जैसे शस्त्रों का प्रयोग किया। तो वज्जी इसका आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन देखिए, अजातशत्रु ने निम्न में से किस नदी के संगम पर सैन्य छावनी बनाई? आंसर हो जाएगा इसका option number D, Ganga Gandak Son. Ganga Gandak Son. तो इस नदी के संगम पर याद रखिएगा, गंगा गंडक सोन नदी के संगम पर सैन्य छावनी बनाई थी अजातशत्रु ने।
अगले क्वेश्चन देखिए, अजातशत्रु ने कहाँ सुरक्षा दुर्ग बनाया था? अजातशत्रु ने कहाँ सुरक्षा दुर्ग बनाया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, राजगृह इसका आंसर हो जाएगा। अजातशत्रु ने राजगृह में, याद रखिएगा राजगृह में सुरक्षा दुर्ग बनाया था। फिर अगले क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन कह रहा है लिच्छवियों को पराजित कर अजातशत्रु ने किस पर आक्रमण किया? लिच्छवियों को पराजित कर अजातशत्रु ने किस पर आक्रमण किया था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मल्ल, मल्ल पर आक्रमण किया था, याद रखिएगा अजातशत्रु। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, किस संघ से, किस संघ से अजातशत्रु ने वैवाहिक संबंध स्थापित कर उसे अपना मित्र बनाया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वत्स। वत्स संघ से अजातशत्रु ने वैवाहिक संबंध स्थापित कर उसे अपना मित्र बनाया। अगले क्वेश्चन है, किसने गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के 10 वर्ष बाद स्तूप बनवाया था? तो आंसर हो जाएगा option number D Ajatashatru. Ajatashatru ने गौतम बुद्ध के महापरिनिर्वाण के 10 वर्ष बाद स्तूप बनवाया था। अगले क्वेश्चन देखिए, अजातशत्रु ने कहाँ बुद्ध के अवशेषों पर स्तूप बनवाया था? तो आंसर हो जाएगा option number A Rajgriha. Ajatashatru ने, अजातशत्रु ने राजगृह में बुद्ध के अवशेषों पर स्तूप बनवाया था। अगले क्वेश्चन है, आम्रपाली कहाँ की नगरवधू थी? आम्रपाली कहाँ की नगरवधू थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी वैशाली की। तो आम्रपाली वैशाली की नगरवधू थी। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक का प्रेम संबंध आम्रपाली से था? निम्न में से किस शासक का प्रेम संबंध आम्रपाली से था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अजातशत्रु। तो आम्रपाली का संबंध अजातशत्रु से याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस गुफा में प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था? प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन पूछे गए हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सप्तपर्णी। तो सप्तपर्णी गुफा में प्रथम बौद्ध संगति का आयोजन हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अजातशत्रु के बाद कौन मगध का शासक बना था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उदयन। अजातशत्रु के बाद जो है उदयन मगध का शासक बना था, याद रखिएगा। अजातशत्रु का पुत्र उदयन, याद रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन, और याद रखिएगा द्वितीय बौद्ध संगति जो है कालाशोक के समय हुआ था, और तृतीय बौद्ध संगति पूछे तो अशोक के समय, प्रथम बौद्ध संगति अजातशत्रु के समय, और चौथी बौद्ध संगति पूछ ले तो याद रखिएगा कनिष्क के समय हुआ था, कनिष्क के समय। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, अजातशत्रु की हत्या किसने की थी? तो आंसर हो जाएगा इसका उदयन। अजातशत्रु ने, सॉरी, अजातशत्रु की हत्या उदयन ने की थी।
और नंद वंश का अंतिम शासक कौन था पूछ ले तो याद रखिएगा घनानंद। घनानंद को पराजित करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना करी थी। किसकी सहायता से पूछे तो चाणक्य की सहायता से। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, अजातशत्रु का उदयन से क्या संबंध था? अभी बताया था अजातशत्रु का उदयन से क्या संबंध था, तो इसका याद रखिएगा अजातशत्रु जो है इसका पिता था और उदयन पुत्र था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पिता पुत्र। अजातशत्रु पुत्र सॉरी पिता था उदयन का। अगले क्वेश्चन देखिए, उदयन अपने पिता अजातशत्रु के शासनकाल में कहाँ का राज्यपाल था? तो आंसर हो जाएगा इसका option number A Champa. Udayin अपने पिता अजातशत्रु के शासनकाल में चंपा का राज्यपाल था। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किसने पाटलिपुत्र शहर को बसाया था? निम्न में से किसने पाटलिपुत्र शहर को बसाया था पूछा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी उदयन। तो पाटलिपुत्र शहर को किसने बनाया बसाया? तो उदयन ने। अगले क्वेश्चन देखिएगा, उदयन ने किस नदी के संगम पर पाटलिपुत्र शहर को बसाया था? तो आंसर हो जाएगा option number C Ganga Son. Udayin ने गंगा सोन नदी के संगम पर पाटलिपुत्र शहर को बसाया था। अगला क्वेश्चन है, उदयन ने किस शहर को अपनी राजधानी बनाया था? तो अभी बताया उदयन ने अपनी राजधानी किसको बनाया, तो इसका या, याद रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र। उदयन ने किस शहर को, तो पाटलिपुत्र शहर को राजधानी बनाया। अगले क्वेश्चन है, उदयन किस धर्म या फिर मत का अनुयायी था? तो आंसर हो जाएगा option number A Jain. Udayin जो है जैन धर्म या, या फिर जैन मत का अनुयायी था। अगले क्वेश्चन है, उदयन ने कहाँ एक जैन चैत्यगृह बनवाया था? आंसर हो जाएगा इसका option number D Pataliputra. Udayin ने पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र में एक जैन चैत्यगृह बसाया था, बनवाया था। अगले क्वेश्चन है, पालक कहाँ का राजा था? तो पालक कहाँ का राजा था? तो अवंती का, याद रखिएगा अवंती का राजा पालक था। अगले क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन कह रहा है किसने उदयन की हत्या की थी? उदयन की हत्या किसने करी? तो इसका याद रखिएगा उदयन की हत्या जो है इनमें से किसी ने नहीं करी थी, इनमें से कोई नहीं। तो नहीं अजातशत्रु, नहीं बिंबिसार, नहीं जरासंध, इनमें से कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगले क्वेश्चन है, हर्यक हर्यक वंश का अंतिम शासक कौन था? हर्यक वंश का अंतिम शासक पूछा गया है, तो नागदशक जो है हर्यक वंश का अंतिम शासक था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, नागदशक की हत्या किसने की थी? नागदशक की हत्या तो आंसर हो जाएगा शिशुनाग ने की थी। नागदशक की हत्या शिशुनाग ने की थी और इन्होंने शिशुनाग वंश की स्थापना करी थी, शिशुनाग ने। अगला क्वेश्चन है, शिशुनाग कहाँ का अमात्य था? तो आंसर हो जाएगा option number B Pataliputra. Shishunaga जो है पाटलिपुत्र का अमात्य था। अगला क्वेश्चन है, नागदशक को पुराणों में क्या कहा गया है? तो नागदशक को पुराणों में याद रखिएगा दर्शक, दर्शक कहा गया है। नागदशक को पुराणों में दर्शक कहा गया है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, किसने शिशुनाग वंश की स्थापना की थी? शिशुनाग वंश की स्थापना तो अभी बताया था शिशुनाग ने शिशु वंश की, शिशुनाग वंश की स्थापना करी। अगला क्वेश्चन है, शिशुनाग वंश का, शिशुनाग वंश का शासन, शासनकाल कब से कब तक था? कब से कब तक था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 412 ईसा पूर्व से 345 ईसा पूर्व। 412 ईसा पूर्व से 345 ईसा पूर्व शिशुनाग वंश का शासनकाल। अगले क्वेश्चन है, उदयन का शासनकाल कब से कब तक था? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी 461 ईसा पूर्व से 444 ईसा पूर्व उदयन का शासनकाल। अगला क्वेश्चन है, शिशुनाग ने मगध की राजधानी पाटलिपुत्र से कहाँ स्थानांतरित की? शिशुनाग ने मगध की राजधानी पाटलिपुत्र से कहाँ स्थानांतरित की? तो इसका आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा option number D Vaishali. Shishunaga ने मगध की राजधानी जो है पाटलिपुत्र से वैशाली स्थानांतरित करी थी। अगले क्वेश्चन देखिएगा, शिशुनाग ने किस राज्य पर विजय प्राप्त की थी? शिशुनाग ने किस राज्य पर मगध सॉरी किस राज्य पर विजय प्राप्त करी थी? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वत्स, कौशाम्बी और अवंती तीनों पर विजय प्राप्त करी थी शिशुनाग ने, याद रखिए। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन है, शिशुनाग की मृत्यु कब हुई थी? तो शिशुनाग की मृत्यु जो है तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व में हुई थी। शिशुनाग की मृत्यु तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व। अगला क्वेश्चन है, शिशुनाग के बाद कौन मगध का शासक बना था? शिशुनाग के बाद कौन मगध का शासक बना था? तो इसका आंसर हो जाएगा कालाशोक। शिशुनाग के बाद कालाशोक जो है मगध का शासक बना था। अगला क्वेश्चन है, कालाशोक का उपनाम क्या था? कालाशोक का उपनाम पूछा गया है तो काककर्ण, काकवर्ण सॉरी काकवर्ण जो है कालाशोक का उपनाम था। फिर अगला क्वेश्चन है, कालाशोक ने मगध की राजधानी कहाँ बनाई थी? तो कालाशोक ने मगध की राजधानी जो है याद रखिएगा पाटलिपुत्र में बनाई थी। कालाशोक ने मगध की राजधानी जो है पाटलिपुत्र में बनाई थी।
अगले क्वेश्चन, शिशुनाग वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? शिशुनाग वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कालाशोक। शिशुनाग वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कालाशोक था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन शिशुनाग वंश का अंतिम शासक था? शिशुनाग वंश का अंतिम शासक तो नंदीवर्धन। नंदीवर्धन याद रखिएगा शिशुनाग वंश का अंतिम शासक था। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने शिशुनाग वंश का अंत किया था? शिशुनाग वंश का अंत तो महापद्मनंद ने शिशुनाग वंश का, शिशुनाग वंश का अंत किया था, महापद्मनंद। और याद रखिएगा सर्वक्षत्रांतक कहा जाता है, यानी कि सभी क्षत्रियों को नाश करने वाला महापद्मनंद को। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसने नंदवंश की स्थापना की थी? नंदवंश की स्थापना तो याद रखिएगा नंदवंश की स्थापना पूछे तो महापद्मानंद हो जाएगा, और नंदवंश का अंतिम शासक पूछ ले तो घनानंद, याद रखिएगा एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए महापद्मानंद, नंदवंश की स्थापना और अंतिम शासक घनानंद। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, और घनानंद को ही पराजित करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य साम्राज्य की स्थापना करी थी चाणक्य की सहायता से। अगला क्वेश्चन है, किस वंश के शासनकाल में मगध की शक्ति अपने चरमोत चरमोत्कर्ष पर पहुंची? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी नंदवंश। नंदवंश के शासनकाल में मगध की शक्ति जो है अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंची। अगले क्वेश्चन है, नंदवंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? नंदवंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था पूछा गया है। आंसर हो जाएगा, इसका जो आंसर होगा परमानंद, महापद्मानंद और घनानंद तीनों हो, सॉरी इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर महापद्मानंद और घनानंद, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नंदवंश का सर्वश्रेष्ठ शासक महापद्मानंद और घनानंद। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसे कली का अंश कहा जाता है? कली का अंश पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा महापद्मानंद को कली का अंश कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे परशुराम का अवतार भार्गव और एकराट आदि कहा जाता है? परशुराम का अवतार भार्गव और एकराट आदि कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है? तो इसका ऑप्शन देखिएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी महापद्मानंद। महापद्मानंद को कहा जाता है, याद रखिए परशुराम का अवतार भार्गव। फिर अगला क्वेश्चन है, विंध्य पर्वत के दक्षिण में विजय पताका फहराने वाला मगध का प्रथम शासक कौन था पूछा गया है, तो आंसर हो जाएगा option number B Mahapadmananda. Vindhya पर्वत के दक्षिण में विजय पताका फहराने वाला मगध का प्रथम शासक जो है महापद्मानंद। अगला क्वेश्चन है, कौन शासक उड़ीसा से जैन मूर्ति को उठाकर मगध लाया था? तो महापद्मानंद, इन्होंने उड़ीसा से, याद रखिएगा महापद्मानंद ने उड़ीसा से जैन मूर्ति को उठाकर मगध लाया था। अगला क्वेश्चन है, नंदवंश का अंतिम शासक कौन था? नंदवंश का अंतिम शासक तो घनानंद बताया था। धनानंद जो है नंदवंश का अंतिम शासक था। और नंदवंश का संस्थापक या फिर तो नंदवंश का संस्थापक पूछ ले तो याद रखिएगा महापद्मनंद, महापद्मनंद। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, किसके शासनकाल में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था? तो सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था किसके शासनकाल में? तो याद रखिएगा घनानंद, घनानंद के शासनकाल में ही सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। अगले क्वेश्चन है, सिकंदर किस देश का शासक था? तो सिकंदर जो है यूनान का शासक था, यूनानी था सिकंदर। फिर अगला क्वेश्चन है, सिकंदर ने कब भारत पर आक्रमण किया था? सिकंदर ने कब भारत पर आक्रमण किया था? एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिएगा। तो 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। अगले क्वेश्चन है, घनानंद को किसने पराजित किया था? घनानंद को किसने पराजित किया था पूछा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Chandragupta Maurya ने, अभी बताया था। और अजातशत्रु याद रखिएगा कुनिक के नाम से जाना जाता है। और अशोक जो है धम्म के लिए विश्वविख्यात है। उदयन याद रखिएगा अजातशत्रु को, अजातशत्रु का पुत्र। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने कब घनानंद को पराजित किया था? घनानंद को कब पराजित किया था पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 322 ईसा पूर्व में। चंद्रगुप्त मौर्य ने 322 ईसा पूर्व में घनानंद को पराजित किया था। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन कह रहा है, नंदवंश के शासक किस धर्म के अनुयायी थे? नंदवंश के शासक किस धर्म के अनुयायी थे? तो जैन धर्म के अनुयायी थे नंदवंश के शासक। और नंदवंश का फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, नंदवंश के शासक किस जाति से संबंधित थे? नंदवंश का शासक किस जाति से संबंधित था? तो क्षुद्र, शूद्र जाति से संबंधित था नंदवंश का शासक। अगला क्वेश्चन कह रहा है, नंदवंश के बाद मगध पर किस राजवंश का शासन प्रारंभ हुआ? नंदवंश के बाद मगध पर किस राजवंश का शासन प्रारंभ हुआ? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए मौर्य वंश का शासन प्रारंभ हुआ था और घनानंद को हराकर, जो कि घनानंद जो कि नंदवंश का अंतिम शासक था। और मौर्य वंश का याद रखिएगा साम्राज्य किसने स्थापित किया? तो मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य ने चाणक्य की सहायता से। अगला क्वेश्चन है, मौर्य वंश का सबसे सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ए और सी यानी कि अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्य वंश का सबसे शक्तिशाली शासक अशोक और चंद्रगुप्त मौर्य यानी कि ए और सी, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन मौर्य वंश का संस्थापक था? मौर्य वंश का संस्थापक अभी बताया चंद्रगुप्त मौर्य। अशोक धम्म के लिए विश्वविख्यात है। फिर अगला क्वेश्चन है, और किस शास्त्र के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य शूद्र था? किस शास्त्र के अनुसार? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर किस शास्त्र के अनुसार, तो इसका आंसर हो जाएगा ब्राह्मण ग्रंथ, विष्णु पुराण और मुद्रा राक्षस, इन तीनों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य जो है शूद्र था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, किसके अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य पारसिक था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, स्मो सॉरी स्पूनर, स्पूनर के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य पारसिक था। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य को किस नाम से जाना जाता है? जो चंद्रगुप्त मौर्य को याद रखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा सेंड्रोकोट्स और एंड्रोकोट्स, सेंड्रोकोट्स और एंड्रोकोट्स, बी और इसका सही आंसर हो जाएगा बी और सी। तो चंद्रगुप्त मौर्य को सेंड्रोकोट्स और एंड्रोकोट्स के नाम से जाना जाता है। अगले क्वेश्चन देखिएगा, किनके सहयोग से चंद्रगुप्त मौर्य ने उत्तर पश्चिमी राज्यों को जीता? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कौटिल्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने कौटिल्य की सहायता से उत्तर पश्चिम राज्यों को जीता था। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य को चंद्रगुप्त मौर्य ने जीता था? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर पंज-, पंजाब और सिंध, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए और बी, पंजाब और सिंध को चंद्रगुप्त मौर्य ने जीता। अगले क्वेश्चन है, जैन एवं बौद्ध ग्रंथों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य किस वंश से संबंधित था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मौर्य क्षत्रिय। तो जैन एवं बौद्ध ग्रंथों के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य जो है मौर्य क्षत्रिय वंश से संबंधित था। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर की मृत्यु के बाद बेबीलोन का शासक कौन बना? तो आंसर हो जाएगा इसका सेल्यूकस। सेल्यूकस याद रखिएगा, सिकंदर की मृत्यु के बाद बेबीलोन का शासक सेल्यूकस। अगले क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच कब संधि हुई थी? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, 303 ईसा पूर्व में। चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच संधि हुई तीन सौ तीन, तीन सौ तीन ईसा पूर्व में। अगले क्वेश्चन है, सेल्यूकस की पुत्री का नाम क्या था? सेल्यूकस की पुत्री का नाम क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Helena. Helena जो है सेल्यूकस की पुत्री का नाम था। अगला क्वेश्चन है, सेल्यूकस की पुत्री का विवाह किस शासक से हुआ था? सेल्यूकस की पुत्री का विवाह किस शासक से हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Chandragupta Maurya से हुआ था सेल्यूकस की पुत्री का विवाह।
अगले क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज स्वरूप कौन कौन से स्थान मिले? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर काबुल, कंधार और हेरात। ये तीनों स्थान जो है दहेज स्वरूप चंद्रगुप्त मौर्य को मिला था, याद रखिएगा। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा ए और बी और सी। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस को कितने हाथी उपहार स्वरूप प्रदान किया था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 500 हाथी। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने सेलुकस को 500 हाथी जो है उपहार स्वरूप दिया था। अगले क्वेश्चन है, सेलुकस ने किसे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? सेलुकस ने किसे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था? तो मेगास्थनीज को भेजा था, याद रखिएगा। और इनकी पुस्तक का नाम है इंडिका। इंडिका मेगास्थनीज की पुस्तक का नाम पूछा जाता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक को भारत का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो भारत का मुक्तिदाता चंद्रगुप्त मौर्य, याद रखिएगा, चंद्रगुप्त मौर्य भारत का मुक्तिदाता। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य ने किस पर्वत पर तपस्या की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने किस पर्वत पर तपस्या करी थी? तो याद रखिएगा इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number B, Chandangiri. Chandragupta Maurya ने चंदनगिरी पर्वत पर तपस्या करी थी। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद कौन मगध का शासक बना? चंद्रगुप्त मौर्य के बाद तो एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिएगा, बिंदुसार। तो चंद्रगुप्त मौर्य के साथ, सॉरी, चंद्रगुप्त मौर्य के बाद मगध का शासक जो है बिंदुसार बना था। एग्जाम में पूछा जाता है कि मौर्य वंश का शासक मौर्य वंश से संबंधित है और ऑप्शन में दे दिया रहेगा इस प्रकार से, तो टिक कीजिएगा बिंदुसार। अगले क्वेश्चन है, बिंदुसार कब मगध का शासक बना था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में बिंदुसार जो है मगध का शासक बना था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है? तो अमित्रघात के नाम से याद याद रखिएगा, अमित्रघात के नाम से जाना जाता है बिंदुसार। बिंदुसार को अमित्रघात के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, यूनानियों ने किस शासक को अमित्र चैट्स कहा था? अमित्र चैट्स कहा था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बिंदुसार। तो अमित्र चैट्स कहा था यूनानियों ने बिंदुसार को। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा। अगले क्वेश्चन क्या रहा है, निम्न में से कौन बिंदुसार का अन्य नाम था? बिंदुसार का अन्य नाम और क्या था? तो इस इनमें से तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Singhasena. Singhasena याद रखिएगा, बिंदुसार का अन्य नाम था। अगला क्वेश्चन है, तक्षशिला के विद्रोह को दबाने के लिए किसे भेजा था, भेजा गया था? तक्षशिला के विद्रोह को दबाने के लिए किसे भेजा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा अशोक को भेजा गया था तक्षशिला के विद्रोह को दबाने के लिए।
अगले क्वेश्चन है, अशोक कहाँ का प्रशासक था? अशोक कहाँ का प्रशासक था? तो उज्जैन का प्रशासक था अशोक। फिर अगला क्वेश्चन है, कहाँ के शासक ने मौर्य दरबार में राजदूत भेजा था? तो सीरिया के शासक, सीरिया के शासक ने मौर्य दरबार में राजदूत भेजा था। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, किस सीरियन शासक ने, किस सीरियन शासक ने भारत में अपना राजदूत भेजा था? किस सीरियन शासक ने भारत में अपना राजदूत भेजा था? तो इसका आंसर हो जाएगा एंटीयोकस, एंटीयोकस। तो एंटीयोक याद रखिएगा, सीरियन शासक ने भारत में अपना राजदूत भेजा था एंटीयोक ने। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सीरियन राजदूत था? सीरियन राजदूत तो डायमिकस, डायमिकस जो है सीरियन राजदूत था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, फिलाडेल्फस कहाँ का शासक था? फिलाडेल्फस कहाँ का शासक था? तो मिस्र का शासक था। अगले क्वेश्चन है, बिंदुसार ने कितने वर्षों तक शासन किया था? कितने वर्षों तक शासन किया था बिंदुसार ने? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तो 25 वर्षों तक शासन किया था बिंदुसार ने। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार की मृत्यु कब हुई थी? बिंदुसार की, बिंदुसार की मृत्यु कब हुई थी पूछा गया है, तो 273 ईसा पूर्व, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बिंदुसार का उत्तराधिकारी कौन बना? बिंदुसार का उत्तराधिकारी कौन बना? तो याद रखिएगा बिंदुसार का जो उत्तराधिकारी बना अशोक था, बिंदुसार का उत्तराधिकारी। अगला क्वेश्चन है, अशोक कब मगध का शासक नियुक्त हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 270 ईसा पूर्व। 270 ईसा पूर्व में अशोक जो है मगध का शासक नियुक्त हुआ। अगला क्वेश्चन है, किस साहित्य के अनुसार अशोक ने अपने भाइयों की हत्या की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सिहली। तो सिहली साहित्य के अनुसार अशोक ने अपने भाइयों की हत्या की थी। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिहली साहित्य के अनुसार अशोक ने अपने कितने भाइयों की हत्या की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 99 यानी कि 99। सिहली साहित्य के अनुसार अशोक ने अपने 99 भाइयों की हत्या की थी। अगला क्वेश्चन है, अशोक का राज्याभिषेक सॉरी राज्याभिषेक कब हुआ था अशोक का? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 269 ईसा पूर्व में अशोक का राज्य राज्याभिषेक। अगला क्वेश्चन है, नेपाली साहित्य के अनुसार शासक बनने से पूर्व अशोक कहाँ का गवर्नर था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, तक्षशिला का गवर्नर था। नेपाली साहित्य के अनुसार शासक बनने से पूर्व अशोक जो है तक्षशिला का गवर्नर था।
अगले क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से किस शासक को प्रारंभ में चंडाशोक या कामाशोक कहा जाता था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अशोक। अगले क्वेश्चन है, अशोक का नाम उल्लेख कितने अभिलेखों में मिलता है? अशोक का अशोक नाम उल्लेख जो है कितने अभिलेखों में मिलता है? तो चार अभिलेखों में, चार अभिलेखों में अशोक नाम उल्लेख मिलता है। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा मास्की, गुर्जरा और नेतुर, इन तीनों में याद रखिएगा, इन तीनों अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है। अगले क्वेश्चन है, किस अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है? किस अभिलेख में? तो उडे गोलम, उडे गोलम अभिलेख में अशोक का नाम मिलता है। अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख में अशोक को प्रियदर्शी कहा गया है? अशोक को प्रियदर्शी कहा गया है तो भाब्रू, भाब्रू अभिलेख में अशोक को प्रियदर्शी कहा गया है। अगले क्वेश्चन है, मास्की अभिलेख में अशोक को क्या कहा गया है? मास्की अभिलेख में अशोक को क्या कहा गया है? तो आंसर हो जाएगा इसका option number B Buddha Shakya. Ashok को बुद्ध शाक्य कहा गया है मास्की अभिलेख में। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने अपने जीवन में मात्र एक युद्ध लड़, एक युद्ध, सॉरी, अशोक ने अपने जीवन में मात्र एक युद्ध कहाँ का लड़ा था? कहाँ का लड़ा था अशोक ने? तो देखिएगा इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कलिंग, इसका आंसर हो जाएगा कलिंग का युद्ध। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस शिलालेख से कलिंग युद्ध की जानकारी मिलती है? कलिंग युद्ध की जानकारी तो तेरहवें शिलालेख से। अगले क्वेश्चन देखिएगा, कलिंग युद्ध, कलिंग युद्ध अशोक के शासन के कौन से वर्ष में लड़ा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आठवें वर्ष। कलिंग युद्ध जो है अशोक के आठवें वर्ष में लड़ा गया था। अगला क्वेश्चन, कलिंग युद्ध अशोक ने कब लड़ा था? तो कलिंग युद्ध अशोक ने कब लड़ा? तो दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में लड़ा था। याद रखिएगा, अशोक ने कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, किस युद्ध के बाद अशोक ने धम्म नीति को अपना लिया? धम्म नीति को अपना लिया किस युद्ध के पश्चात? तो कलिंग युद्ध, कलिंग युद्ध के पश्चात इन्होंने भारी रक्तपात को देखकर इन्होंने युद्ध नीति को छोड़ के धम्म नीति को अपना लिया था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, किसके अनुसार कलिंग युद्ध का मुख्य उद्देश्य हाथियों के क्षेत्र को प्राप्त करना था? हाथियों के क्षेत्र को प्राप्त करना था किसके अनुसार? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कौटिल्य के अनुसार। कौटिल्य के अनुसार कलिंग युद्ध का मुख्य उद्देश्य जो है हाथियों के क्षेत्र को प्राप्त करना था। अगले क्वेश्चन है, राजतरंगिणी किसकी रचना है? पूछा गया है राजतरंगिणी किसकी रचना है? तो कल्हण की रचना है राजतरंगिणी।
अगले क्वेश्चन देखिएगा, राजतरंगिणी के अनुसार अशोक बौद्ध धर्म ग्रहण करने से पहले किस धर्म का कट्टर समर्थक था? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए, शैव धर्म का। तो शैव धर्म का कट्टर समर्थक था। राजतरंगिणी के अनुसार अशोक बौद्ध धर्म ग्रहण करने से पहले शैव धर्म का कट्टर समर्थक था। अगले क्वेश्चन कह रहा है, किसने अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था? तो उपगुप्त इसका सही आंसर हो जाएगा। तो उपगुप्त, उपगुप्त ने अशोक को बौद्ध धर्म में दीक्षित किया था। अगले क्वेश्चन है, अशोक ने अपने साम्राज्य को कितने भागों में विभाजित किया था? तो कितने भागों में विभाजित किया? तो पांच भागों में विभाजित किया था। याद रखिएगा, अशोक ने अपने साम्राज्य को पांच भागों में विभाजित किया था। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अशोक के साम्राज्य का प्रांत नहीं था? अशोक के साम्राज्य का प्रांत नहीं था। तो आंसर हो जाएगा option number C, Malkangiri. Malkangiri जो है अशोक के साम्राज्य का प्रांत नहीं था। दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच। सोशल मीडिया जो भी आप यूज़ कर रहे हैं, अपने इंस्टाग्राम फेसबुक जो भी आप यूज़ करते हैं वहाँ पर। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, उत्तरापथ, उत्तरापथ की राजधानी कहाँ थी? उत्तरापथ की राजधानी पूछा गया तो तक्षशिला, याद रखिएगा तक्षशिला में थी उत्तरापथ की राजधानी। अगले क्वेश्चन है, स्वर्णगिरी कहाँ की राजधानी थी? तो स्वर्णगिरी जो है दक्षिणापथ की राजधानी थी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। स्वर्णगिरी जो है दक्षिणापथ की राजधानी थी। अगले क्वेश्चन है, अवंती की राजधानी कहाँ थी? अवंती की राजधानी पूछा गया है तो उज्जैन, अवंती की राजधानी उज्जैन में थी। कलिंग की राजधानी कहाँ थी? तो कलिंग की राजधानी याद रखिएगा तोसली, तोसली में थी। कलिंग की राजधानी जो है तोसली में थी। अगले क्वेश्चन है, पूर्वी राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो पूर्वी राज्य की राजधानी पाटलिपुत्र में थी। संपूर्ण मौर्य साम्राज्य की राजधानी कहाँ थी? तो संपूर्ण मौर्य साम्राज्य की राजधानी जो है पाटलिपुत्र में थी। फिर अगला क्वेश्चन है, किस मौर्य शासक ने कश्मीर में श्रीनगर नामक शहर की स्थापना की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Ashoka. Ashoka Maurya शासक ने कश्मीर में श्रीनगर नामक शहर की स्थापना करी थी। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने नेपाल में किस शहर की स्थापना की थी? अशोक ने नेपाल में किस शहर की स्थापना की थी? तो ललित पाटन, ललित पाटन की स्थापना करी थी अशोक ने नेपाल में। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, जूनागढ़ अभिलेख का संबंध किस शासक से है? जूनागढ़ अभिलेख का संबंध किस शासक से है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Rudradaman. Junagadh अभिलेख का संबंध रुद्रदामन से है। अगले क्वेश्चन, तुषास्प, तुषास्प अशोक के समय कहाँ का गवर्नर था? तुषास्प जो है अशोक के समय कहाँ का गवर्नर था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उज्जैन का गवर्नर था।
अगला क्वेश्चन है, तुषास्प किस देश का नागरिक था? तुषास्प किस देश का नागरिक था? तो यूनान का नागरिक था। फिर अगला क्वेश्चन है, अशोक के बाद पूर्वी भाग का शासक कौन बना? तो पूर्वी भाग पूर्वी भाग का शासक दशरथ। दशरथ जो है अशोक के बाद पूर्वी भाग का शासक बना। अगला क्वेश्चन है, पूर्वी भाग में कौन सा राज्य शामिल था? तो पूर्वी भाग में कौन सा राज्य शामिल था? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर बिहार, बंगाल और उत्तर प्रदेश, ये तीनों ही शामिल थे, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा पूर्वी भाग में। अगले क्वेश्चन है, दशरथ ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो दशरथ ने अपनी राजधानी याद रखिएगा, अपनी राजधानी इन्होंने पाटलिपुत्र में बनाई थी दशरथ ने। अगला क्वेश्चन है, पश्चिमी भाग का शासक कौन बना? पश्चिमी भाग का शासक कौन बना? तो संप्रति, पश्चिम पश्चिमी भाग का शासक जो है संप्रति बना। फिर अगले क्वेश्चन है, पश्चिमी भाग के अंतर्गत कौन सा राज्य था? पश्चिमी भाग के अंतर्गत, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तो राजस्थान, गुजरात और मध्य प्रदेश, ये तीनों ही याद रखिएगा पश्चिमी भाग के अंतर्गत था, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है, किसके बाद संप्रति को मौर्य वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कहा जाता है? किसके बाद संप्रति को मौर्य वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कहा जाता है? तो अशोक। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, राजतरंगिणी किस राज्य से संबंधित साहित्य है? किस राज्य से संबंधित साहित्य है? तो कश्मीर से संबंधित साहित्य है राजतरंगिणी। अगले क्वेश्चन है, राजतरंगिणी के अनुसार कश्मीर क्षेत्र का शासक कौन बना? राजतरंगिणी के अनुसार पूछा गया है कश्मीर क्षेत्र का शासक, तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Jalauk. Jalauk जो है राजतरंगिणी के अनुसार कश्मीर क्षेत्र का शासक। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मौर्य वंश का अंतिम शासक था? मौर्य वंश का अंतिम शासक पूछा गया है, तो बृहदत्त जो है मौर्य वंश का अंतिम शासक। अगले क्वेश्चन है, अंतिम मौर्य शासक बृहदत्त की हत्या किसने किसके द्वारा की गई? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Pushyabhuti Shunga के द्वारा मौर्य वंश शासक बृहदत्त की हत्या करी गई। अगले क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन कह रहा है बृहदत्त की हत्या कब हुई थी? बृहदत्त की हत्या कब हुई थी? तो आंसर हो जाएगा एक सौ पचासी ईसा पूर्व में बृहदत्त की हत्या। अगला क्वेश्चन है, मौर्य वंश के बाद मगध पर किसका शासन प्रारंभ हुआ? मौर्य वंश के बाद मगध पर किसका शासन प्रारंभ हुआ? तो आंसर हो जाएगा option number C Shunga. Maurya वंश के बाद मगध पर शुंग वंश शुंग का शासन जो है प्रारंभ हुआ। अगला क्वेश्चन है, अशोक मौर्य वंश का कौन सा शासक था? अशोक मौर्य वंश का कौन सा शासक था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तृतीय, तृतीय शासक था अशोक। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, धम्म शब्द, धम्म शब्द किस भाषा के धर्म का प्राकृतिक रूपांतरण है? प्राकृत रूपांतरण है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Sanskrit. Sanskrit भाषा का, संस्कृत भाषा के धर्म का प्राकृत रूपांतरण है धम्म, धम्म शब्द। अगला क्वेश्चन है, किस इतिहासकार के अनुसार अशोक का धम्म राजनीतिक सामाजिक समस्याओं को सुलझाने के लिए उसके दिमाग की वैचारिक उपज थी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Romila Thapar. तो रोमिला थापर इतिहास के अनुसार याद रखिएगा, अशोक का धम्म राजनीतिक सामाजिक समस्याओं को सुलझाने के लिए उसके दिमाग की वैचारिक उपज थी। अगले क्वेश्चन है, अशोक के अभिलेखों को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो अशोक के अभिलेख को कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो तीन भागों में याद रखिएगा, तीन भागों में अशोक के अभिलेखों को विभाजित करी गई है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अशोक के अभिलेखों का भाग नहीं है? अशोक के अभिलेखों का भाग नहीं है पूछा गया। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चित्रलेख जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अशोक के शिलालेख कितने स्थानों से प्राप्त हुए हैं? अशोक के शिलालेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आठ। आठ स्थानों से प्राप्त हुए हैं अशोक के शिलालेख। अगला क्वेश्चन है, अशोक के अधिकांश शिलालेखों की लिपि क्या थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ब्राह्मणी। अशोक के अधिकांश शिलालेखों की लिपि ब्राह्मणी, सॉरी ब्राह्मी। फिर अगला क्वेश्चन देखें, निम्न में से कौन सा शिलालेख गुजरात से प्राप्त हुआ है? तो गुजरात से प्राप्त शिलालेख तो गिरनार, गिरनार जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, धौली शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? धौली शिलालेख, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Orissa. Orissa राज्य से प्राप्त हुआ धौली शिलालेख। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शिलालेख उड़ीसा से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Jaugarh. Jaugarh शिलालेख उड़ीसा से प्राप्त हुआ है। अगले क्वेश्चन है, काशी शिलालेख किस स्थान से प्राप्त हुआ? काशी शिलालेख तो देहरादून से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, भैरागुड़ी शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? भैरागुड़ी, तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Andhra Pradesh से, आंध्र प्रदेश राज्य से प्राप्त हुआ है भैरागुड़ी शिलालेख। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, सोपरा शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? सोपारा, सॉरी सोपारा शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो महाराष्ट्र से प्राप्त हुआ है सोपारा शिलालेख। निम्न में से कौन सा शिलालेख खरोष्ठी लिपि में प्राप्त हुआ है? खरोष्ठी लिपि में तो शाहबाजगढ़ी, शाहबाजगढ़ी मान सेहरा, ये दोनों, ये दोनों जो है, ये दोनों जो शिलालेख हैं खरोष्ठी लिपि में प्राप्त हुए हैं। अगला क्वेश्चन है, शाहबाजगढ़ी शिलालेख पाकिस्तान में किस राज्य, किस स्थान से प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, पेशावर। तो पेशावर, पेशावर से याद रखिएगा, पाकिस्तान में पेशावर से प्राप्त हुआ शाहबाजगढ़ी शिलालेख।
अगला क्वेश्चन है, मानसेहरा शिलालेख किस देश से प्राप्त हुआ है? मानसेहरा शिलालेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पाकिस्तान। फिर अगला क्वेश्चन है, पाकिस्तान में किस स्थान से मानसेहरा शिलालेख प्राप्त हुआ है? तो इसका याद रखिएगा, यहाँ पर ऑप्शन है बलूचिस्तान, खैबर पख्तून और, और ऑप्शन है इसका डेरा गाजी खान और हजारा। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हजारा। अगला क्वेश्चन है, सासाराम लघु शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Bihar. Sasaram लघु शिलालेख जो है बिहार राज्य से प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन है, रूपनाथ लघु शिलालेख किस स्थान से प्राप्त हुआ है? रूपनाथ लघु शिलालेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए जबलपुर से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, गुर्जरा लघु शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Madhya Pradesh. Gurjara लघु शिलालेख मध्य प्रदेश से प्राप्त हुआ है। अगले क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस स्थान से गुर्जरा लघु शिलालेख मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Datia. Madhya Pradesh के दतिया स्थान से गुर्जरा लघु शिलालेख प्राप्त या फिर मिला। अगला क्वेश्चन है, भाब्रू लघु शिलालेख कहाँ से मिला है? भाब्रू लघु शिलालेख कहाँ से मिला? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए राजस्थान से, भाब्रू लघु शिलालेख। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस स्थान से भाब्रू लघु शिलालेख मिला है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Jaipur. Jaipur से, राजस्थान के जयपुर से भाब्रू लघु शिलालेख मिला। फिर अगला क्वेश्चन है, मास्की, मास्की लघु शिलालेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? तो आंसर हो जाएगा option number A Karnataka. Maski लघु शिलालेख कर्नाटक से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, कर्नाटक के किस स्थान से मास्की लघु शिलालेख मिला है? तो इसका याद रखिएगा, इसका आंसर हो जाएगा option number C Raichur. Karnataka के रायचूर स्थान से मास्की लघु शिलालेख मिला है। फिर अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मगिरी लघु शिलालेख किस स्थान से प्राप्त हुआ है? ब्रह्मगिरी लघु शिलालेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी कर्नाटका। तो ब्रह्मगिरी लघु शिलालेख जो है कर्नाटका राज्य से प्राप्त हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में सिक्कों को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में सिक्कों को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, तो मौर्य काल में याद रखिएगा सिक्कों को जो है मासक, काकनी और आहत, ये सभी जो है मौर्य काल में सिक्कों को कहा जाता था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा ए बी सी। अगला क्वेश्चन है, सिद्धपुर, सिद्धपुर लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है, हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A Brahmagiri. Siddhpur लघु शिलालेख ब्रह्मगिरी से प्राप्त हुआ था। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मगिरी नामक स्थान किस राज्य में स्थित है? ब्रह्मगिरी स्थान तो कर्नाटक में है ब्रह्मगिरी स्थान।
अगला क्वेश्चन है, चटिंग रामेश्वरम चटिंग रामेश्वर लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो ब्रह्मगिरी से प्राप्त हुआ है चटिंग रामेश्वर लघु शिलालेख। अगला क्वेश्चन है, गवी मठ लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? गवी मठ लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मैसूर से। गवी मठ लघु शिलालेख मैसूर से प्राप्त हुआ है। पालकी गुंडू पालकी गुंडू लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रायचूर से। पालकी गुंडू शिलालेख लघु शिलालेख। फिर अगला क्वेश्चन है, राजुल मंडागिरी लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? राजुल मंडागिरी लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Andhra Pradesh. Rajul Mandagiri लघु शिलालेख आंध्र प्रदेश से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अहराव अहरौरा लघु शिलालेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मिर्जापुर से। अहरौरा लघु शिलालेख मिर्जापुर से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अशोक के बड़े स्तंभ लेखों की संख्या कितनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सात। तो सात है संख्या अशोक के बड़े शिलालेख स्तंभ लेखों की। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, अम्बाला से। दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख जो है अम्बाला से प्राप्त हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, सिरसवा स्तंभ लेख सिरसवा स्तंभ लेख कहाँ से प्राप्त हुआ है? सिरसवा स्तंभ लेख कहाँ से प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Uttar Pradesh. Sirsawa स्तंभ लेख सिरसवा स्तंभ लेख उत्तर प्रदेश से प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख कौन शासक दिल्ली लाया था? दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख कौन शासक जो है, कौन सा शासक जो है दिल्ली लाया था? आंसर हो जाएगा इसका option number A, Firoz Shah Tughlaq. इन्होंने दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख जो है दिल्ली लाया। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख को कौन शासक दिल्ली लाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Firoz Shah Tughlaq ने। इन्होंने दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख को दिल्ली लाया था। फिर अगला क्वेश्चन है, लौरिया अरेराज स्तंभ लेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Bihar. Bihar राज्य से प्राप्त हुआ लौरिया अरेराज स्तंभ लेख। अगले क्वेश्चन है, प्रयाग स्तंभ लेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? प्रयाग स्तंभ लेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? तो आंसर हो जाएगा इसका option number A, Uttar Pradesh. Prayag स्तंभ लेख उत्तर प्रदेश राज्य से प्राप्त हुआ है।
अगले क्वेश्चन है, प्रयाग स्तंभ लेख पहले कहाँ स्थापित था? प्रयाग स्तंभ लेख पहले कहाँ स्थापित था पूछा गया। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कौशाम्बी में स्थापित था पहले। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने प्रयाग स्तंभ लेख को इलाहाबाद के किले में रखवाया था? तो आंसर हो जाएगा option number B, Akbar. Akbar ने रखवाया था। अकबर शासक ने प्रयाग स्तंभ लेख को इलाहाबाद के किले में रखवाया। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, सारनाथ लघु स्तंभ लेख किस राज्य से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Uttar Pradesh से। सारनाथ लघु स्तंभ लेख उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, सारनाथ लघु स्तंभ लेख कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वाराणसी में। सारनाथ लघु स्तंभ लेख वाराणसी में स्थित है। कौशाम्बी लघु स्तंभ लेख कहाँ से प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इलाहाबाद से। कौशाम्बी लघु स्तंभ लेख इलाहाबाद से प्राप्त हुआ है। अगले क्वेश्चन देखिएगा, महा महामहोपाध्याय महामहोपाध्याय हरिप्रसाद शास्त्री के अनुसार अशोक की कौन सी नीति पतन का मुख्य कारण बनी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, धार्मिक। अगला क्वेश्चन है, हेमचंद्र राय चौधरी के अनुसार अशोक के पतन का मुख्य कारण क्या था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अहिंसा और शांति प्रियता। अहिंसा और शांति प्रियता इसका सही आंसर हो जाएगा। हेमचंद्र राय चौधरी के अनुसार अशोक के पतन का मुख्य कारण, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए और सी। अगला क्वेश्चन है, रो रोमिन देई रोमिन देई लघु स्तंभ लेख किस देश से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा नेपाल। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। रोमिन देई लघु स्तंभ लेख नेपाल देश से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, निगाली गांव लघु स्तंभ लेख किस देश से प्राप्त हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नेपाल से। निगाली गांव लघु स्तंभ लेख नेपाल से प्राप्त हुआ है। अगला क्वेश्चन है, अशोक का सबसे लंबा स्तंभ लेख कौन है? अशोक का सबसे लंबा स्तंभ लेख पूछा गया, तो सातवां स्तंभ लेख जो है अशोक का सबसे लंबा स्तंभ लेख है। अगले क्वेश्चन देखिएगा, अशोक का सबसे छोटा स्तंभ लेख कौन सा है? तो रोमिन देई अभी बताया। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, किस अभिलेख में अशोक की रानी कारुवाकी द्वारा दान दिए जाने का उल्लेख है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौशाम्बी और प्रयाग, यानी कि ऑप्शन डी, बी और सी। तो कौशाम्बी और प्रयाग स्तंभ लेख में अशोक की रानी कारुवाकी द्वारा दान दिए जाने का उल्लेख है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अभिलेख को रानी का अभिलेख भी कहा जाता है? रानी का अभिलेख तो प्रयाग और कौशाम्बी, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा, बी और सी। प्रयाग और कौशाम्बी अभिलेख को रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस स्तंभ लेख से अशोक के धार्मिक स्थल की यात्रा संबंधी जानकारी मिलती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, रुमिनदई। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस स्तंभ लेख में कराधान की चर्चा की गई है? कराधान की चर्चा, तो इसका आंसर हो जाएगा रुमिनदई में कराधान की चर्चा। अगला क्वेश्चन है, राज्य राज्याभिषेक के बीसवें वर्ष में अशोक के अशोक ने कहाँ की यात्रा की थी? राज्याभिषेक के बीस बीसवें वर्ष में अशोक ने कहाँ की यात्रा करी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लुम्बिनी की यात्रा करी थी बीसवें वर्ष में। अगले क्वेश्चन है, अशोक ने अपनी लुम्बिनी यात्रा के समय भूमि कर घटाकर कितना कर दिया था? भूमि कर हटाकर कितना कर दिया था? तो एक बटा आठ, एक बटा आठ कर दिया था। अशोक ने अपनी लुम्बिनी यात्रा के समय भूमि कर घटाकर एक बटा आठ कर दिया। अगले क्वेश्चन है, किस शासक ने अपने अभिलेख में कहा था कि सभी मनुष्य मेरी संतान है? सभी मनुष्य मेरी संतान है, तो किस शासक ने अपने अभिलेख में कहा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अशोक ने कहा था अपने अभिलेख में कि सभी मनुष्य मेरी संतान है। अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख में किस अभिलेख में अशोक ने सभी मनुष्यों को अपनी संतान कहा था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर धौली और जौगढ़, यानी कि ऑप्शन बी और सी। तो धौली और जौगढ़ अभिलेख में अशोक ने सभी मनुष्यों को अपनी संतान कहा। अगला क्वेश्चन है, किस शासक ने मनुष्यों एवं पशुओं के लिए अलग अलग चिकित्सालयों की स्थापना करवाई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Ashoka. Ashok सागर अशोक शासक ने मनुष्य एवं पशुओं के लिए अलग अलग चिकित्सालयों की स्थापना करवाई। अगला क्वेश्चन है, किस अभिलेख से पता चलता है कि अशोक ने मनुष्य एवं पशुओं के लिए चिकित्सालय बनवाए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गिरनार। तो गिरनार अभिलेख से पता चलता है कि अशोक ने मनुष्यों एवं पशुओं के लिए चिकित्सालय बनवाए थे। अगले क्वेश्चन है, किस अभिलेख से प्रभावित होकर बहेलियों एवं मछुआरों ने जीव हिंसा त्याग दी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कंधार। कंधार अभिलेख से प्रभावित होकर बहेलियों एवं मछुआरों ने जीव जीव हिंसा त्याग दी थी।
अगला क्वेश्चन है, कंधार के पास सारे कोना नामक स्थान से प्राप्त अभिलेख किस लिपि में था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर अरमाइक और यूनानी। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, बी और सी। तो गंधार के पास सारे कोना नामक स्थान से प्राप्त अभिलेख अरमाइक और यूनानी लिपि में था। अगला क्वेश्चन है, कहाँ से प्राप्त स्तंभ लेख पर अशोक के अतिरिक्त अशोक के अतिरिक्त समुद्रगुप्त तथा अकबर के दरबारी बीरबल के भी अभिलेख मिलते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इलाहाबाद। अगला क्वेश्चन है, तो इलाहाबाद से प्राप्त अभिलेख पर अशोक के अतिरिक्त समुद्रगुप्त तथा अकबर के दरबारी बीरबल के भी अभिलेख मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस स्तंभ लेख में अशोक अपने महापातियों सॉरी महामात्यों को संघ भेद रोकने का आदेश देता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सांची, सारनाथ और कौशाम्बी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। तो इन तीनों स्तंभ लेख में अशोक ने अपने महामात्यों को संघ भेद रोकने का आदेश देता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा। अगला क्वेश्चन है, शिलालेख एकमात्र कौन सा शिलालेख एकमात्र अभिलेख है जो पत्थर की पट्टियों पर खुदा हुआ है? पत्थर की पट्टियों पर खुदा हुआ है। तो आंसर हो जाएगा इसका भाबरू। भाबरू शिलालेख इसका सही आंसर हो जाएगा, एकमात्र अभिलेख है जो पत्थर की पट्टियों पर खुदा हुआ है। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, अशोक के अभिलेखों की भाषा क्या थी? अशोक के अभिलेखों की भाषा क्या थी? तो पाली थी। अशोक के अभिलेखों की भाषा पाली थी। अगला क्वेश्चन है, किस लिपि में दाएं से बाएं लिखा जाता है? दाएं से बाएं लिखा जाता है पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, खरोष्ठी लिपि में। तो खरोष्ठी लिपि में बाएं सॉरी दाएं से बाएं लिखा जाता है। अगला क्वेश्चन है, अशोक के किस अभिलेख शिलालेख में ब्राह्मी लिपि दाएं से बाएं लिखी हुई है? दाएं से बाएं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, येर्रोगुड़ी। तो येर्रो येर्रोगुड़ी येर्रा सॉरी येर्रागुड़ी, अशोक के येर्रागुड़ी शिलालेख में ब्राह्मी लिपि दाएं से बाएं लिखी हुई है। अगला क्वेश्चन है, बिहार के किस जिले से गुहा लेख के साक्ष्य मिले हैं? तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, गया। तो बिहार के गया जिले से गुहा लेख के साक्ष्य मिला। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस पहाड़ी की गुफाओं में गुहा लेख के साक्ष्य मिले हैं? गुहा लेख के साक्ष्य किस पहाड़ी की गुफाओं में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बराबर। तो बराबर पहाड़ी की गुफाओं में गुहा लेख के साक्ष्य मिले। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक ने गुहा लेख अंकित करवाया था? तो गुहा लेख अंकित करवाया था तो ऑप्शन सी अशोक। अशोक इसका सही आंसर हो जाएगा। अशोक शासक ने गुहा लेख अंकित करवाया था।
फिर अगला क्वेश्चन है, अशोक ने किस धर्म के साधुओं को गुहा दान किया था? गुहा दान, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आजीविक, आजीवक धर्म के साधुओं को अशोक ने। फिर अगला क्वेश्चन है, गुहा लेख की भाषा क्या थी? गुहा लेख की भाषा पूछा गया है, तो प्राकृतिक, प्राकृत थी गुहा लेख की भाषा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसने मौर्यों की सीमा को भारत की वैज्ञानिक एवं वैज्ञानिक या भौगोलिक सीमा कहा था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C Smith. Smith ने मौर्यों की सीमा को भारत की वैज्ञानिक या भौगोलिक सीमा कहा। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त मौर्य एवं बिंदुसार के समय मौर्य साम्राज्य कितने प्रांत में, प्रांतों में विभक्त था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी चार, चार प्रांतों में विभक्त था चंद्रगुप्त मौर्य एवं बिंदुसार के समय मौर्य साम्राज्य। अगले क्वेश्चन है, उत्तरापथ के अंतर्गत निम्न में से कौन सा राज्य आता था? उत्तरापथ के अंतर्गत निम्न में से कौन सा राज्य आता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, तीनों ही। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। उत्तरापथ के अंतर्गत तीनों आता था। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, निम्न में कौन राज्य अवंती के अंतर्गत आता था? अवंती के अंतर्गत कौन सा राज्य आता था? तो आंसर हो जाएगा इसका गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश, तीनों ही अवंती राज्य अवंती के अंतर्गत। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, दक्षिणापथ के अंतर्गत कौन सा राज्य आता था? दक्षिणापथ के अंतर्गत, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश, तीनों ही दक्षिणापथ के अंतर्गत आता था। अगला क्वेश्चन है, मौर्य प्रशासन के अंतर्गत स्थानिक में कितने गांव आते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 800। मौर्य प्रशासन के अंतर्गत स्थानिक में 800 गांव आते थे। अगला क्वेश्चन है, मौर्य प्रशासन के अंतर्गत द्रोणामुख में कितने गांव आते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 400 गांव। मौर्य प्रशासन के अंतर्गत द्रोणामुख में 400 गांव आते थे। अगला क्वेश्चन है, मौर्य प्रशासन के तहत खारवाटिक के अंतर्गत कितने गांव आते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 200 गांव आते थे। अगले क्वेश्चन है, मौर्य प्रशासन के तहत संग्रहण के अंतर्गत कितने गांव आते थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 100 गांव आते थे। अगला क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्र से प्राप्त राजस्व को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राष्ट्र। राष्ट्र कहा जाता था मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्र से प्राप्त राजस्व को। अगला क्वेश्चन है, मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत नगरीय क्षेत्र से प्राप्त राजस्व को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दुर्ग। मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत नगरीय क्षेत्र से प्राप्त राजस्व को दुर्ग कहा जाता था।
अगला क्वेश्चन है, मौर्य प्रशासन के तहत निम्न में से कौन राजस्व इकट्ठा करता था? मौर्य प्रशासन के तहत, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समाहर्ता। मौर्य प्रशासन के तहत समाहर्ता राजस्व इकट्ठा करता था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अर्थशास्त्र का लेखक है? अर्थशास्त्र का लेखक पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा कौटिल्य। अर्थशास्त्र का लेखक कौटिल्य। फिर अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में उच्च अधिकारी को क्या कहा गया है? उच्च अधिकारी को अर्थशास्त्र में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीर्थ कहा गया है। अर्थशास्त्र में उच्च अधिकारी तीर्थ। अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र में कितने तीर्थों का उल्लेख मिलता है? अर्थशास्त्र में कितने तीर्थ का उल्लेख मिलता है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अठारह तीर्थों का उल्लेख मिलता है अर्थशास्त्र में। अगला क्वेश्चन है, तीर्थों के अध्यक्ष को क्या कहा जाता था? तीर्थों के अध्यक्ष को, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महापात महामात्य। तीर्थों के अध्यक्ष को महामात्य। अगला क्वेश्चन है, निम्न में निम्न में से कौन मौर्य प्रशासन के तहत जिले में कानून व्यवस्था देखता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समाहर्ता। समाहर्ता देखता था, याद रखिएगा, मौर्य प्रशासन के तहत जिले में कानून व्यवस्था। अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन मौर्य मौर्य शासन के तहत जनपद का प्रधान होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, समाहर्ता जो है मौर्य प्रशासन के तहत जनपद का प्रधान होता था। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य शासन में मौर्य शासन में कोषाध्यक्ष को क्या कहा जाता था? कोषाध्यक्ष को, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सन्निधाता। सन्निधाता कहा जाता था कोषाध्यक्ष को मौर्य प्रशासन में। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राजकीय भूमिका अधिकारी था? राजकीय भूमिका अधिकारी पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा सीताध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, कारखाना एवं व्यापार अधीक्षक को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पन्याध्यक्ष। पन्याध्यक्ष कहा जाता था कारखाना एवं व्यापार अधीक्षक को। फिर अगले क्वेश्चन है, निम्न में निम्न में से धातु नियंत्रक था। निम्न में से धातु नियंत्रक पूछा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लोहाध्यक्ष। धातु नियंत्रक लोहाध्यक्ष। निम्न में से कौन चार चरागाह अधिकारी था? चरागाह अधिकारी, तो आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, विविधाध्यक्ष जो है चरागाह अधिक अधिकारी था। फिर अगला क्वेश्चन है, बाट एवं तराजू अधिकारी को क्या कहा जाता था? बाट एवं तराजू अधिकारी को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पावतवाध्यक्ष। पावतवाध्यक्ष बाट एवं तराजू अधिकारी को। अगला क्वेश्चन है, सिक्का निरीक्षक अधिकारी को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रूपदर्शक। सिक्का निरीक्षक अधिकारी रूपदर्शक।
अगले क्वेश्चन है, क्षेत्रीय गवर्नर एवं शांति एवं न्याय का रक्षक कहलाता था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, राजू कहलाता था, क्षेत्रीय गवर्नर एवं शांति एवं न्याय का रक्षक। अगला क्वेश्चन है, राज्य का निजी सचिव क्या कहलाता था? राज्य का निजी सचिव पूछा गया तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रतिवेदक कहलाता था राज्य का निजी सचिव। अगला क्वेश्चन है, टकसाल अधिकारी क्या कहलाता था? टकसाल अधिकारी तो लक्षणाध्यक्ष कहलाता था टकसाल अधिकारी। अगला क्वेश्चन है, एग्रोनोमोई क्या था? एग्रोनोमोई क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिले का अधिकारी, एग्रोनोमोई। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नगर अधिकारी था? नगर अधिकारी कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एरिस्टोनोमोई, एरिस्टोनोमोई नगर अधिकारी था। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्यों की प्रशासनिक व्यवस्था में नगर प्रशासन का सर्वाधिक विवरण किसके विवरण से मिलता है? मौर्यों की प्रशासन व्यवस्था में नगर प्रशासन का सर्वाधिक विवरण किसके विवरण से मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मेगास्थनीज से, मेगास्थनीज के विवरण से मिलता है। अगला क्वेश्चन है, मेगास्थनीज ने नगर प्रशासन हेतु पाँच पाँच व्यक्तियों को कितनी समितियों का विवरण दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, छः, छः समितियों का विवरण दिया है। अगला क्वेश्चन है, मौर्य शासनकाल में फौजदारी न्यायालय को क्या कहा जाता था? मौर्य शासनकाल में फौजदारी न्यायालय को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कंटक शोधन। मौर्य शासनकाल में फौजदारी न्यायालय को कंटक शोधन कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में न्याय प्रशासन का सर्व, सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? मौर्य काल में न्याय प्रशासन का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सम्राट, सर्वोच्च अधिकारी सम्राट। फिर अगला क्वेश्चन है, अर्थशास्त्र का संपूर्ण अध्याय कंटक शोधन अदालत विषय पर लिखा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चतुर्थ अध्याय में, चतुर्थ अध्याय कंटक शोधन अदालत विषय पर लिखा गया है अर्थशास्त्र का। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, गुप्त काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गूढ़, गूढ़ पुरुष। गुप्त काल में गुप्तचरों को गूढ़ पुरुष कहा जाता था। अगले क्वेश्चन है, कौटिल्य ने किसे राजा की आंख कहा था? कौटिल्य ने किसे राजा की आंख कहा था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुप्तचर को, राजा की आंख गुप्तचर। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में, मौर्य काल में अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार क्या था? मौर्य काल में अर्थव्यवस्था का प्रमुख आधार क्या था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कृषि। अगला क्वेश्चन है, कृषि, पशुपालन, व्यापार, वाणिज्य आदि को सम्मिलित रूप से अर्थशास्त्र में क्या कहा गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वार्ता कहा गया है। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में कर की दर क्या थी? तो मौर्य काल में कर की दर जो है इसका याद रखिएगा एक बटा छः। मौर्य काल में कर की दर एक बटा छः। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शहर मौर्य काल में रेशम उद्योग हेतु प्रसिद्ध था? तो इसका आंसर हो जाएगा निम्न में से कौन सा शहर मौर्य काल में रेशम उद्योग हेतु प्रसिद्ध पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा काशी और पुंड्र, पुंड्र, यानी कि ऑप्शन डी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा, बी और सी। मौर्य काल में रेशम उद्योग हेतु प्रसिद्ध था काशी और पुंड्र। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में कौन सा शहर मलमल, मलमल उत्पादन हेतु प्रसिद्ध था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बंग। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन कह रहा है मौर्य काल में रेशम कहाँ से मंगाई जाती थी? मौर्य काल में रेशम कहाँ से मंगाई जाती थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चीन से। मौर्य काल में रेशम जो है चीन से मंगाई जाती थी, याद रखिएगा। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में किसकी आहत मुद्राएं प्रचलित थी? मौर्य काल में किसकी आहत मुद्राएं प्रचलित थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सोने की। सोने की आहत मुद्राएं जो है मौर्य काल में प्रचलित थी। अगला क्वेश्चन है, आहत मुद्राओं पर किसका चित्र अंकित होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर मयूर, पर्वत, अर्धचंद्र, इन तीनों का, ए बी सी, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। आहत मुद्रा, आहत मुद्राओं पर मयूर, पर्वत और अर्धचंद्र चित्र अंकित होता था। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन मौर्य काल में एक कर था? मौर्य काल में एक कर था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बलि। मौर्य काल में एक कर बलि था। फिर अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन नमक कर था? कौन सा नमक कर था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, हिरण्य। हिरण्य जो है नमक कर था। फिर अगला क्वेश्चन है, जो लोग स्वयं सिक्के बनाते थे, जो लोग स्वयं सिक्के बनाते थे उन्हें राज्य राज्य को कितना प्रतिशत ब्याज देना होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तेरह दशमलव पाँच परसेंट। जो लोग स्वयं सिक्के बनाते थे उन्हें राज्य को तेरह दशमलव पाँच परसेंट कर दे, ब्याज देना पड़ता था। फिर अगले क्वेश्चन है, लोगों को सिक्के बनाने, बनाने के एवज में राज्य को कौन सा कर देना होता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सपिका और परीक्षण, यानी कि ऑप्शन डी इसका आंसर हो जाएगा बी और सी। लोगों को सिक्के बनाने के एवज में राज्य को सपिका और परीक्षण कर देना होता था। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में भूस्वामी को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में भूस्वामी को तो क्षेत्रक कहा जाता था मौर्य काल में भूस्वामी को। अगला क्वेश्चन है, मौर्य मौर्य काल में काश्तकार को क्या कहा जाता था मौर्य काल में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उपवास। मौर्य काल में काश्तकार को उपवास कहा जाता था। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस इतिहासकार के अनुसार अशोक के पतन का कारण प्रशासन में केंद्रीकरण था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Romila Thapar. इनके अनुसार, रोमिला थापर के अनुसार अशोक के पतन के कारण प्रशासन में केंद्रीयकरण था। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा। अगले क्वेश्चन कह रहा है, मौर्य काल में राज्य की ओर से सिंचाई का प्रबंध क्या कहलाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, सेतुबंध कहलाता था। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कर पूरे गांव से एक बार वसूला जाता था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पिंड कर। पिंड कर पूरे गांव से एक बार वसूला जाता था। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में पशुओं की रक्षा हेतु तो कौन सा कर लिया जाता था? पशुओं की रक्षा हेतु तो ऑप्शन नंबर सी, विविध कर। विविध कर याद रखिएगा, मौर्य काल में पशुओं की रक्षा हेतु विविध कर लिया जाता था। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में निःशुल्क एवं मौर्य काल में निःशुल्क श्रम अर्थात बेगार क्या कहलाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विष्टि कहलाता था। मौर्य काल में निःशुल्क श्रम अर्थात बेगार जो है विष्टि कहलाता था। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में देसी वस्तुओं पर कितना प्रतिशत बिक्री कर लिया जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, four percent. Maurya काल में देसी वस्तुओं पर चार परसेंट बिक्री कर लिया जाता था। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में आयातित वस्तुओं पर कितना प्रतिशत बिक्री कर लिया जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दस परसेंट। मौर्य काल में आयातित वस्तुओं पर दस परसेंट बिक्री कर लिया जाता था। अब फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में उत्तरापथ कहाँ से कहाँ तक जड़ित था, जड़ित जोड़ता था, सॉरी मौर्य काल में उत्तरापथ कहाँ से कहाँ तक जोड़ता था? तो इसका आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्र से तक्षशिला, ऑप्शन एक सही आंसर हो जाएगा, पाटलिपुत्र से तक्षशिला मौर्य काल में उत्तरापथ। अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में मौर्य काल में हिमवंत मार्ग किस ओर जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उत्तर हिमालय। उत्तर हिमालय की ओर जाता था मौर्य काल में हिमवंत मार्ग।
अगला क्वेश्चन है, मौर्यों के लिए मौर्यों के लिए विदेशी व्यापार का प्रमुख केंद्र था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तक्षशिला। फिर अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह था? पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, A B और सी, यानी कि सोपारा, बारबेरिकम और मंजूरिस पश्चिमी तट पर स्थित बंदरगाह। फिर अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह है? पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ताम्रलिपि, ताम्रलिप्ति पूर्वी तट पर स्थित बंदरगाह है। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सत्य है? निम्न में से कौन सत्य है? तो इसमें देखिएगा, ए है, ऑप्शन ए है शुल्क चुंगी कर, ऑप्शन बी है वर्तनी सड़क कर, गोलमदेय बर्मा से रक्षा कर, और ऑप्शन डी है ए बी और सी तीनों। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा option number D, A B और सी तीनों, यानी कि शुल्क चुंगी कर हो गया, वर्तनी सड़क कर और गोलमदेय बर्मा बर्मा से रक्षा कर। इसके बाद अगले क्वेश्चन देखिएगा, कौटिल्य कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में राज्य के कितने अंगों का वर्णन किया है? कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में राज्य के कितने अंगों का वर्णन किया है पूछा गया है। आंसर हो जाएगा इसका सात, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, सात अंगों का वर्णन किया है कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में। अगला क्वेश्चन है, प्लिनी ने सॉरी प्लिनी के अनुसार चंद्रगुप्त की सेना में कितने पैदल सिपाही थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, छः लाख। चंद्रगुप्त की सेना में छः लाख पैदल सिपाही। फिर अगले क्वेश्चन देखिए, युद्ध क्षेत्र में सेना का संचालन करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नायक कहलाता था। युद्ध क्षेत्र में सेना का नायक, सेना का संचालन करने वाला अधिकारी नायक कहलाता था। अगले क्वेश्चन है, मौर्य काल में स्थायी सेना को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में स्थायी सेना को तो मौर्य कहा जाता था स्थायी सेना को मौर्य काल में। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में जंगली सेना को क्या कहा जाता था? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अटावी बल। मौर्य काल में जंगली सेना को अटावी बल कहा जाता था। अगले क्वेश्चन है, मौर्य काल में किराए की सेना को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में किराए की सेना को, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, भृतक। मौर्य काल में किराए की सेना को भृतक कहा जाता था। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्यों की राजकीय मुद्रा क्या थी? मौर्य की राजकीय मुद्रा पूछा गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पण। मौर्य की राजकीय मुद्रा पण।
फिर अगला क्वेश्चन है, कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में किसकी चर्चा की है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ब्राह्मण हो गया, क्षत्रिय हो गया और सॉरी ब्राह्मण, शूद्र और वैश्य, ब्राह्मण, शूद्र और वैश्य इन तीनों का चर्चा करी गई है कौटिल्य ने अर्थशास्त्र में। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किसका उल्लेख अशोक के शिलालेखों में हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दास, सॉरी हाँ दास और कर्मकार दोनों का, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। दास और कर्मकार का उल्लेख जो है अशोक के शिलालेखों में हुआ है। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, मौर्य काल में स्वतंत्र रूप से वैश्यवृत्ति करने वाली स्त्रियां क्या कहलाती थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी रूपाजीवा। मौर्य काल में स्वतंत्र रूप से वैश्यवृत्ति करने वाली स्त्रियां जो है रूपाजीवा कहलाती थी। फिर अगला क्वेश्चन है, मौर्य काल में स्वतंत्र रूप से जीवन व्यतीत करने वाली विधवाएं क्या कहलाती थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छंद छंदवासिनी छंदवासिनी कहलाती थी। मौर्य काल में स्वतंत्र रूप से जीवन व्यतीत करने वाली विधवाएं जो है छंदवासिनी कहलाती थी। इसके बाद देखिएगा मौर्योत्तर बिहार, अब देखने वाले हैं मौर्योत्तर बिहार के बारे में। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन कह रहा है पुष्यभूति शुंग ने कब शुंग वंश की स्थापना की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक सौ पचासी से पूर्व में पुष्यभूति शुंग ने शुंग वंश की स्थापना करी थी। फिर अगला क्वेश्चन है, धनदेव के अयोध्या लेख से किस वंश से संबंधित जानकारी मिलती है? आंसर हो जाएगा option number D Shunga, Shunga वंश से संबंधित जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है, कहाँ के गरुड़ स्तंभ लेख से शुंग वंश की जानकारी मिलती है? आंसर हो जाएगा option number A Besangarh, Besangarh. तो बेसनगढ़ के गरुड़ स्तंभ लेख से शुंग वंश की जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है, मालविका अग्निमित्रम किसकी रचना है? मालविका अग्निमित्रम किसकी रचना है? आंसर हो जाएगा कालिदास की रचना है मालविका अग्निमित्रम। आप कमेंट बॉक्स में छापिए कि कालिदास की और अन्य कौन कौन सी रचना है, जितनी भी रचनाएं हैं कालिदास की आप कमेंट बॉक्स में छाप दीजिएगा। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, महाभाष्य के रचनाकार कौन थे? तो महाभाष्य के रचनाकार याद रखिएगा पतंजलि, महाभाष्य के रचनाकार पतंजलि। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस रचना से शुंग वंश की जानकारी मिलती है? शुंग वंश की जानकारी पूछा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन से रचना से मिलती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी, यानी कि महाभाष्य और मालविका अग्निमित्रम से। अगला क्वेश्चन है, पुष्यभूति शुंग ने किसके आक्रमण से मगध की रचना सॉरी रक्षा करी थी? पुष्यभूति शुंग ने किसके आक्रमण से मगध की रक्षा करी थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यवनों से। पुष्यभूति शुंग ने पुष्यभूति शुंग ने यवनों के आक्रमण से मगध की रक्षा करी थी। फिर अगला क्वेश्चन है, पुष्यभूति शुंग ने किसके साथ युद्ध में विजय प्राप्त की थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बी और सी, यानी कि विदर्भ और यवन। तो पुष्यभूति शुंग ने विदर्भ और यवन के साथ युद्ध में विजय प्राप्त की थी। फिर अगला क्वेश्चन है, पुष्यभूति शुंग के बाद मगध का शासक कौन बना था? तो मगध का शासक अग्निमित्र शुंग, ये जो है पुष्यमित्र शुंग के बाद मगध का शासक बना। अगला क्वेश्चन है, अग्निमित्र निम्न में से किसके नाटक का नाटक था? किसके नाटक का सॉरी नायक था? किसके नाटक का नायक था अग्निमित्र? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कालिदास। तो कालिदास के नाटक का नायक था अग्निमित्र। अगला क्वेश्चन देखिएगा, शुंग वंश का अंतिम शासक कौन था? तो शुंग वंश का अंतिम शासक देवभूति, शुंग वंश का अंतिम शासक था देवभूति। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, देवभूति की हत्या किसने की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Vasumitra. Devabhuti की हत्या वसुमित्र, वसुमित्र ने की थी। अगला क्वेश्चन है, शुंग शासकों की राजधानी कहाँ थी? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाटलिपुत्र में शुंग शासकों की राजधानी। फिर अगला क्वेश्चन है, किसने चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों को नष्ट कर दिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Pushyabhuti Shunga ने चौरासी हजार बौद्ध स्तूपों को नष्ट कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, पुष्यभूति शुंग ने कहाँ के स्तूपों को भव्य बनवाया था? कहाँ के स्तूपों को? तो इसका आंसर हो जाएगा भरहुत, बोधगया और सांची, इन तीनों, तीनों जगह याद रखिएगा। ए, बी और सी इसका, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। पुष्यभूति शुंग ने भरहुत और बोधगया, सांची के स्तूपों को भव्य बनाया। अगले क्वेश्चन है, शुंग वंश के शासन काल में स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो शुंग वंश के शासनकाल में स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दिनार हो जाएगा, निष्क और स्वर्ण। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शुंग वंश के शासनकाल में तांबे की मुद्रा को क्या कहा जाता था? तांबे की मुद्रा को शुंग वंश के शासनकाल में, तो इसका आंसर हो जाएगा कासारपन, सॉरी कार्षापण। कार्षापण जो है शुंग वंश के शासनकाल में तांबे की मुद्रा को कहा जाता था, कार्षापण। अगला क्वेश्चन है, शुंग वंश के शासनकाल में चांदी की मुद्रा को क्या कहा जाता था? चांदी की मुद्रा को, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर धारण और पुराण, यानी कि ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए और सी। शुंग वंश के शासनकाल में चांदी की मुद्रा को धारण और पुराण कहा जाता था। अगले क्वेश्चन है, किस वंश के शासनकाल में भागवत धर्म का उदय हुआ था? भागवत धर्म का उदय, तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Shunga. Shunga वंश के शासनकाल में भागवत धर्म का उदय हुआ।
अगला क्वेश्चन है, शुंगकालीन वास्तुशिल्प के उत्कृष्ट नमूने कहाँ से प्राप्त हुए? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बोध गया से प्राप्त हुआ। अगला क्वेश्चन है, बोध गया के विशाल मंदिर के चारों ओर एक छोटी पाषाण वेदिका मिलती है, यह किस काल की है? तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शुंग काल की है। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, शुंग वंश के बाद मगध पर किस वंश का शासन स्थापित हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Kanva. Kanva वंश का शासन स्थापित हुआ। अगला क्वेश्चन है, कण्व वंश का संस्थापक कौन था? आंसर हो जाएगा option number A, Vasudev. Kanva वंश का संस्थापक वासुदेव। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कण्व वंश का शासक नहीं था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वासुदेव। निम्न से कण्व वंश का शासक नहीं था वासुदेव। फिर अगले क्वेश्चन है, कण्व वंश का आखिरी शासक कौन था? तो आखिरी शासक था, इसका याद रखिएगा, भूमि मित्र। तो कण्व वंश का आखिरी शासक भूमि मित्र। अगले क्वेश्चन है, सुशर्मा की हत्या किसने की थी? सुशर्मा की हत्या, तो इसका आंसर हो जाएगा सिमुक। सिमुक ने सुशर्मा की हत्या की। अगला क्वेश्चन है, कण्व वंश का शासन कब से कब तक रहा? कण्व वंश का शासन, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बहत्तर से सत्ताईस ईसा पूर्व। फिर अगला क्वेश्चन है, कुषाण वंश की स्थापना किसने की थी? कुषाण वंश की स्थापना, कुषाण वंश की स्थापना, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर, कुषाण वंश की स्थापना हो जाएगा कुजुल कड फीसस, कुडुल सॉरी कुजुल कड फीसस, कुषाण वंश की स्थापना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कुषाण वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Kanishka. Kanishka जो है कुषाण वंश का सर्वश्रेष्ठ शासक। कनिष्क कब शासक बना? तो कनिष्क कब शासक बना? तो पचहत्तर ईस्वी में। कनिष्क जो है पचहत्तर ईस्वी में। अगले क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कहाँ कनिष्क की राजधानी थी? कनिष्क की राजधानी, तो इसका आंसर हो जाएगा पुरुषपुर, वर्तमान में पेशावर। पुरुषपुर कनिष्क की राजधानी। अगला क्वेश्चन है, कनिष्क ने अपने क्षेत्र विस्तार के क्रम में कहाँ तक जीत हासिल की थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मगध तक। फिर अगला क्वेश्चन है, कनिष्क किस बौद्ध विद्वान को अपने साथ ले गया? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Ashvaghosha. Kanishka ने, जो कनिष्क है, अश्वघोष बौद्ध विद्वान को अपने साथ ले गया। अगला क्वेश्चन है, कुषाणों के पतन के बाद किसने मगध पर शासन किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लिच्छवियों ने। कुषाणों के पतन के बाद लिच्छवियों ने मगध पर शासन किया।
अब देखिएगा गुप्तकालीन बिहार, गुप्तकालीन बिहार। प्रश्न है, सदी के प्रारंभ में, किस सदी के प्रारंभ में गुप्त वंश की स्थापना के साथ ही मगध ने अपनी ख्याति पुनः अर्जित कर ली? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चतुर्थ, चतुर्थ सदी के प्रारंभ में। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, प्रारंभिक गुप्त शासकों ने कहाँ अपनी राजधानी बनाई थी? प्रारंभिक गुप्त शासकों ने कहाँ अपनी राजधानी बनाई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पाटलिपुत्र। तो प्रारंभिक गुप्त शासकों ने पाटलिपुत्र में अपनी राजधानी बनाई थी। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से कौन, निम्न में से कौन गुप्त वंश का संस्थापक था? गुप्त वंश का संस्थापक तो श्री गुप्त। अगले क्वेश्चन है, गुप्त वंश की स्थापना, गुप्त वंश की स्थापना कब हुई? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, 240 ईस्वी में गुप्त वंश की स्थापना। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन चंद्रगुप्त प्रथम का पिता था? तो इसका आंसर हो जाएगा खटो घटोत्कच, चंद्रगुप्त प्रथम का पिता। अगला क्वेश्चन है, गुप्त वंश का वास्तविक, वास्तविक संस्थापक गुप्त वंश का, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चंद्रगुप्त प्रथम गुप्त वंश का, गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक। अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम का शासन कब से कब तक था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 319 ईस्वी से 335 ईस्वी, चंद्रगुप्त प्रथम का शासनकाल। अगला क्वेश्चन है, कब गुप्त संवत प्रारंभ हुआ? गुप्त संवत प्रारंभ कब हुआ? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 319 ईस्वी में गुप्त संवत प्रारंभ। फिर अगला क्वेश्चन है, गुप्त संवत का संबंध किस संवत से माना जाता है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, वल्लभी। गुप्त संवत का संबंध जो है वल्लभी संवत से माना जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम ने किसकी उपाधि धारण की थी? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, महाराजाधिराज। चंद्रगुप्त प्रथम ने उपाधि धारण करी महाराजाधिराज की। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम के बाद गुप्त वंश का शासक कौन बना? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B, Samudragupta. Chandragupta प्रथम के बाद समुद्रगुप्त। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त प्रथम सॉरी चंद्रगुप्त का शासन कब से कब तक था? चंद्रगुप्त प्रथम का शासन कब से कब तक था? आंसर हो जाएगा 335 से ईस्वी से 375 ईस्वी। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस गुप्त शासक की जानकारी प्रयाग प्रशस्ति से मिलती है? तो इसका आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त इसका सही आंसर हो जाएगा। और इसके बारे में, इसके बारे में जानकारी जो है समुद्रगुप्त के विजय और इसके बारे में जानकारी तो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख से मिलती है।
अगले क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किसे भारत का नेपोलियन कहा जाता है? भारत का नेपोलियन तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है, भारत का नेपोलियन। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से किस गुप्त शासक ने सर्वप्रथम गंगा यमुना दोआब क्षेत्र के शासकों की शासकों को पराजित कर अपने राज्य में मिलाया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समुद्रगुप्त। फिर अगले क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त ने किसे पराजित किया था? तो समुद्रगुप्त ने किसे पराजित किया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि शक और कुषाण दोनों को, बी और सी। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, शक और कुषाण को पराजित किया। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन बना? समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी जो चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी। निम्न में से किस राज्य को चंद्रगुप्त द्वितीय ने जीता था? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सौराष्ट्र और मालवा। तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, बी और सी। चंद्रगुप्त द्वितीय ने जीता सौराष्ट्र और मालवा को। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस गुप्त शासक के शासनकाल को स्वर्ण युग कहा जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चंद्रगुप्त द्वितीय के। याद रखिएगा, इसके शासनकाल को स्वर्ण युग कहा जाता है। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय के उत्तराधिकारियों को किन विदेशी आक्रमणकारियों का सामना करना पड़ा था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हूण। हूण विदेशी आक्रमणकारियों का सामना करना पड़ा था चंद्रगुप्त द्वितीय के उत्तराधिकारियों को। फिर अगला क्वेश्चन है, चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल कब से कब तक तक चला? सॉरी, कब से कब तक था था तो चंद्रगुप्त द्वितीय का शासनकाल कब से कब तक था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 375 से 412 ईस्वी, 375 से 412 ईस्वी। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, किस हुन शासक ने पाटलिपुत्र पर चढ़ाई की थी? किस हुन शासक ने पाटलिपुत्र पर चढ़ाई करी थी? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मिहिरकुल ने। अगले क्वेश्चन है, मिहिरकुल ने किस गुप्त शासक को पराजित किया था? मिहिरकुल ने किस गुप्त शासक को पराजित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Narasimha Gupta Baladitya. Narasimha Gupta Baladitya इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, छठी शताब्दी ईस्वी के मध्य तक किसके क्षेत्र पर परवर्ती गुप्त शासकों का नियंत्रण था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मगध। अगले क्वेश्चन है, पूर्वी उत्तर प्रदेश और बिहार के कुछ क्षेत्रों पर किस वंश की सत्ता परवर्ती गुप्त शासकों के समय स्थापित हो गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मौखरी। अगले क्वेश्चन है, निम्न में से कौन गुप्तकालीन प्रमुख विद्वान थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वराहमिहिर, आर्यभट्ट और ब्रह्मगुप्त तीनों ही। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ए बी और सी। गुप्तकालीन प्रमुख विद्वान वराहमिहिर, आर्यभट्ट और ब्रह्मगुप्त। अगला क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना, सॉरी नालंदा महाविहार, नालंदा महाविहार की स्थापना किस काल में हुई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त काल में। अगले क्वेश्चन है, नालंदा महाविहार का संस्थापक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Kumar Gupta, Nalanda Mahavihara का संस्थापक। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, किसके शासनकाल में फाह्यान भारत आया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में फाह्यान जो है भारत आया था। अगले क्वेश्चन है, फाह्यान किस देश का यात्री था? तो फाह्यान जो है चीन का यात्री था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, तीन साल तक फाह्यान कहाँ रहा था? तीन साल तक फाह्यान कहाँ रहा था? तो पाटलिपुत्र में, याद रखिएगा। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, अगले क्वेश्चन क्या रहा है, किस काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि बोधगया का महाबोधि मंदिर और नालंदा महाविहार का अवशेष है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गुप्त। गुप्त काल की महत्वपूर्ण उपलब्धि बोधगया का महाबोधि मंदिर और नालंदा महाविहार का अवशेष है। फिर अगले क्वेश्चन है, शाहाबाद क्षेत्र से प्राप्त अभिलेखों की किन शासकों की जानकारी मिलती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, परवर्ती गुप्त, परवर्ती गुप्त। फिर अगले क्वेश्चन देखिएगा, परवर्ती गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कृष्णगुप्त। परवर्ती गुप्त का, पूर्ववर्ती गुप्त वंश का संस्थापक कृष्णगुप्त। फिर अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस परवर्ती गुप्त शासक ने मौखरी वंश को पराज, पराजित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कुमारगुप्त तृतीय। कुमारगुप्त तृतीय परवर्ती गुप्त शासक ने मौरी मौखरी वंश को पराजित किया। फिर अगला क्वेश्चन है, कुमारगुप्त तृतीय का उत्तराधिकारी कौन बना? कुमारगुप्त तृतीय का उत्तराधिकारी कौन बना? तो इसका आंसर हो जाएगा option number D, Damodar Gupta. Kumaragupta तृतीय का उत्तराधिकारी। अगले क्वेश्चन है, किस परवर्ती गुप्त शासक ने मौखरी शासकों को पराजित कर मगध तक अपना साम्राज्य विस्तार कर लिया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number C, Damodar Gupta. Damodar Gupta परवर्ती गुप्त शासक ने मौखरी शासकों को पराजित कर मगध तक अपना साम्राज्य विस्तार कर लिया। फिर अगले क्वेश्चन है, शशांक ने किस क्षेत्र पर आक्रमण किया था? शशांक ने किस क्षेत्र पर आक्रमण किया था? इसका आंसर हो जाएगा option number D, Magadh, Magadh क्षेत्र पर आक्रमण किया शशांक ने। अगले क्वेश्चन, निम्न में से किस शासक ने बौद्ध धार्मिक स्थलों को बुरी तरह नष्ट किया और बोध गया में महाबोधि वृक्ष को क्षति पहुंचाई? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, शशांक।
फिर अगला क्वेश्चन है, देवगुप्त ने किसके साथ समझौता कर कन्नौज के मौखरी शासक को पराजित किया था? इसका आंसर हो जाएगा option number A Shashank. Shashank के समझौता कर देवगुप्त ने शशांक के साथ समझौता कर कन्नौज के मौखरी शासक को पराजित किया था। फिर अगला क्वेश्चन है, देवगुप्त ने किस मौखरी शासक को पराजित किया था? देवगुप्त ने किस मौखरी शासक को पराजित किया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गृहवर्मन। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शासक ने देवगुप्त को पराजित कर उसका वध कर दिया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राज्यवर्धन। तो निम्न में से राज्यवर्धन शासक ने देवगुप्त को पराजित कर उसका वध कर लिया था, कर दिया। फिर अगला क्वेश्चन है, परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? परवर्ती गुप्त वंश का अंतिम शासक पूछा गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी जीवित गुप्त। परवर्ती गुप्त वंश परवर्ती का अंतिम शासक जीवित गुप्त था। हेनसांग कब भारत आया था? तो हेनसांग कब भारत आया था? तो 635 ईस्वी में हेनसांग भारत आया था। फिर अगला क्वेश्चन है, हेनसांग किसके हेनसांग किसके शासनकाल में भार आया था, भारत आया था? हेंस हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हर्षवर्धन के शासनकाल में हेनसांग भारत आया था। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के बीच, अपने फेसबुक, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर। और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।